हमारी सर्क्रार के एक बहुत बड़े दिभाद में थोड़े दिन पहले एक सर्विक्शन किया है India statistical department इस संस्था की तरफ से विभारत सर्क्रार की संस्था है इनों एक सर्विक्शन किया है और वो सर्विक्शन में उन्होंने जांकारी दी है 110 करोड लोगों की भारत में मात्र 33 करोड लोग ऐसे हैं जो चिपिट्सा की सुमिधा ले सकते हैं मात्र 33 करोड इसको दूसरे सर्दिक शब्दों में मैं कहूं तो भारत में सिर्फ 33 करोड नागरिक ऐसे हैं जो चिपिट्सा करा सकते हैं वो चाहे पेलोपेटी की हो, होमियोपेटी की हो, आयोपेटी की हो, बायोक्यमिक हो, नेच्रोपेटी की हो, योग या प्रहायाओं की हो, या मेरिमेट खरेवी की हो, जिनको वैगल के चिलिक्सा पद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द इसका मतलग यह हुआ कि 70 क्रोर नागरिक ऐसे हैं इस देश्ट में जिनके पास चिकित्सा की सुविधा उतलत नहीं है। इसके पास चिकत्सा मान करों सुविधार करते हैं। इसकार की जानकारी के अपसार बिना चिकत्सा के चलता है। मातल 23 क्रोर नागरिक भी हैं जो चिकत्सा ले पाते हैं। ये जो 33 करोर नागरिक हैं इनके बारे में एक सर्वेक्शन किया है सरकार में। इन 33 करोर नागरिकों में से 5 करोर नागरिक ऐसे हैं जिनको बहुत बुरी हिमारी डायविक्श है। और इस डायविक्श के कारण उनकी जिन्दकी बहुत दुख में है। आप सभी जानते हैं कि डायविक्श एक ऐसा रोग है जिसको मदर बसीज कहा जाता है या कभी-कभी इसको साइलेंक किलर करते हैं। ये डायविक्श ऐसा होता है कि किसी को मारेगा तो चुप्चा भी विचारा चला जाएगा बता भी नहीं सकता। मेरे साथ अभी एक जुरभटा हुई। मैं एक दिन रेल से डिली से जम्मू जा रहा था। मेरे इक दोस्त मेरे ही साथ के सब्यान में काम करता हुआ। वह ही मेरे साथ जा रहा था। मेरी दो बर्द थी प्रेम मनु नीचे की उसकी उपर थी। राठको डिली स्टेशन पर हम सब सो गए। वह उपर पे सोगया अपने नीचे सोगया ह। सबेले जब प्रेल जम्मू पहुंची तो मैंने उसको जड़ोड के जलाया तो जला नहीं और मैंने जब थोड़ा हिला तो पुरा शरील उसका लीचे गिर गया तब मुझे पका चला कि वो मर गया रात में ही उसकी लगत्यू हो गया जम्मू मेडिकल कॉलेज में हम उसे ले गए तो डॉक्टरों ने कहा कि रात को धरी से 3 बज़े के बीच में उसको सीवियर हर्क टेक आया तो डॉक्टर को मैंने गाए डॉक्टर साब मैं तो इसके मीचे की बर्थ पे सोया हुआ था तो रॉक्टर ने कहा कि ये जो भाई है इसको डाइबिटीस पा और डाइबिटीस के किसी प्रिशन को कितना भी सीवियर हर्क टेक आये वो बोल भी नहीं सकता बता भी नहीं सकता क्योंकि उसका सेंसेशन खतम हो जाए डाइबिटीस ऐसी बिमारी है ये पाँच करोड भारत वासियों को हो गई है दीरे दीरे संख्या लगाता बढ़ती ही जा रहे है इसी तरह से भारत में लगवग सारे तीन से चार करोड लोग ऐसे हैं जिनको जॉइंक्स पे रहता है हमेशा गुटे में दर्द है कमर में द चार करोड लोगों को ये पत्रिए है बारत सरकार दोलती है कि लगवग भारत में चार करोड पच्छी सलाफ लोग ऐसे हैं जिनको पेख़ी अनिक अनिक बिमारिया है जैसे कबजियत हैं कॉसिवेशन हैं जैसे मूडव्यार हैं बवासीड हैं भगंदर हैं हैंमरॉइटस ह एसे बोभ है फिर सरकार गोलती है लगवागा 10-38 करोड़ों है तो इसको दमा है अस्थमा है और दमा-स्थमा के साथ टीजी जोड़ दी जाए तो यह 10 करोड़ की संक्या हो जाती है तो मैंने लेख़िया कि 23 करोड़ों की इलाज कराते हैं इस देश में वो सब गंभीर बीमारियों से ग्रसे थे इनका खर्चा कितना है इलाज कराने का ये सर्कार के स्वास्त मुंत्राले को एक बार गज़े पूचा तो उन्होंने बताया कि भारत के नाविद एक वर्ष में चिकित्सा पर कुल मिलाकर सावे 4,02 रुपए खर्च करत इसमें 3 खर्चे शामिद है डॉकटर को दी गई फीस खरी दी गई दमाएं और अगर जरूरत पढ़ने पर हुआ ऑपरेशन तो ओपरेशन का खर्च लाग खरी दी गई दमाएं और डॉकटर को दी गई फीस ये तीनों मिलाकर सारे 4,03 रुपए पैक बाएं अब सारे 4,03, कर्द रुपई की जो रगम है वो छोटी मोटी नहीं है अगर आप इसको कैल्कुलेकर में लिखो तो कैल्कुलेकर फेल हो जाए कारण यह है कि कैल्कुलेकर में 12 अंग काते हैं और यह साड़े चार लाक करोर लिखने में 14 अंग लगते हैं पैंतालीस इतना फिर उसके आगे बार यह शूम ने लगा शूम ने शूम ने जीरो जीरो बार इतनी बड़ी रकम चिकितसा पर खर्च हो जाती है इस देश को इस रकम के दो हिस्से हैं एक तो वो जो सर्कार खर्च करती हैं लोगों के ऊपर दूसरा वो जो लोग खुद खर्च करते हैं अपने ऊपर आप जाने हैं कि भारत में दो तरय से से सरकार चलती है एकेंडर की सरकार एकराज्य की सरकार दोनों चितिक्सा पर जो खर्च करते हैं और रोग अपने ऊपर जो चितिक्सा का कर्च करते हैं ये फुल मिलाकर साले का साले 4 recur. टेश्ता है स्वास्त मंत्राजर को अगर ये पूछा जाए कि ये साले चानला करों का खर्च होने के बाद क्या गारेंटी है सब ठीक हो जाएंगे कोई गारेंटी नहीं क्योंकि ये सालों साल से इसी तरह से चल रहा है खर्चा कम नहीं हो रहा है बढ़ता ही जा रहा है ये एक अबनी बाग्या हम चिपिट साथ रखर्च बढ़ाते जाएं हospeetलों की संख्या बढ़ रही है गर्प्टलों की संख्या बढ़ रही है दवाओं की संख्या भी बढ़ रही है लेकिन सुख नहीं बढ़ रहा है सुख की जो परिवाटा है भारत में वो ये कि जो संपूर निरोगी है वो सुखी है, जिसका जीवन निरामय है वो सुखी है, तो संपूर निरोगी लोगों की संख्या इस देश में लगाता घट रही है, सुख बढ़ नहीं रहा है, बीमारिया जरूर बढ़ रही, कई बार ऐसे ऐसे नाम सुनाई देते हैं बीम दॉक्तर भी परेशन हो तो कि उनको भी ये लोग से ऐसे थोली के बाद वस्पितलाइज होना पर और अभी तक मैं भारत में घुमता हूँ चिकन गुनिया गए हुए छे महिने हो गए ये लोगों का दर अभी तक नहीं गया चिकन गुनिया का गुंत में अभी भी दुख रह है कि अमेरिका और यूरोप में बहुत अच्छे डॉक्तर हैं तो क्या वहां सब लोग सुखी है वहां भी नहीं अमेरिका और यूरोप में भी बीमारों की संख्या इतनी जादा है कि वहां की दबा कंपनियां और डॉक्तर बोलते हैं कि इनका स्वास्थ का इलाज कर पाना असंबल जैसा दिखने लगा यूरोप में भी बोई हाल है यूरोप और अमेरिका की सरकारें बोलती है कि उनका सबसे ज़्यादा टेक्स दवा बेचने वाली कंपनियों से या यूरोप और अमेरिका इसका मनें सबसे ज़्यादा वहां कुछ बिखता है तो दवाएं ही बिखती है पर दवाएं अगर सबसे ज़्यादा बिख रही है तो बीमार लोग सबसे ज़्यादा है आपको एक बात मन में आती होगी कि ये यूरोप और अमेरिका की देश तो बहुत सुखी है क्योंकि बहुत पैसा है मैं आपको ये बतानी आया हूँ कि पैसे से सुख नहीं खरीदा जा सकता दुनिया में प्रफ ग्यक्ती सबसे ज़्यादा जिसके बास पैसा है वो देश का नाम है सुख्जर लेंग दूसरे नमबर पर देश है देनमार तीसरे नमबर पर है सुईड़न इन तीनों ही देशों में मनो रोगियों की संख्या दुनिया में सबसे ज़्यादा मनो रोगियों मानसिक रोगों के जो मरीज है वो सबसे ज़्यादा सुख्जर लेंग में है बेनमार्ग में है नौर्ड़न में है और सुईडन में जबकि सबसे ज़्यादा सुविधाएं इनी चार देशों में हैं कभी आप बेर्मार्क, नौर्वे, सुझन जैसे देशों में प्रवास करें तो आपको लगेगा बाहर से देखकर कि सब स्वर्व तो दुनिया का यहीं पर इतनी अच्छी सड़के हैं वहाँ पर कि कहीं किलोमीटर पर किलोमीटर आप चले जाएएं सेखकरों सेखकों किलोमीटर चले जाएए सड़क में कहीं खड़ा नहीं में नेगा कहीं भी खड़ा नहीं है हजारों किलोमीटर की सड़के हैं लेकि मुझे हैरानी इस वाग की होती है जिस देश की सवकों पर एक खड़ागी नहीं है उस देश में कमर गर्विट के सबसे जादा मजी स्वीडन में है नौर्ग में जिसके पास दो से कम गाड़ियां है तो गाड़ियों में ही चलना है सबके एकड़े हैं चिकनी है फिर तुम्हें कमर गर्विट कैसे होता है हम हिंदुस्तानी सोच सकते हैं कि यहां सबक नहीं होती है खड़े में से सड़क जाते हैं खड़े खड़े होते हैं तो बार बार गाड़ी उपर नीचे उपर नीचे तो हमें कमर गर्वो तो समझने आता है तुम को यह कमर गर्व कांसे आ गया तो कहते हैं कि सहाब सुविधाय गढ़िये से ये स्वास्त मिल जाए ये जरूरी नहीं होता है सुविधाय बहुत वो सकती हैं लेकिन आप सुखी हैं ये बेती नहीं है दुनिया में सबसे जादा टेलिफोन, प्रतिर्यक्ति, फिन्लेंड में हैं चोटा सा देश ये दिल लेकिन सबसे ज़्यादा मस्दिष्ट के प्याहिसर उसी देश के पर कहते हैं तो ये मैं बातें आपको से इस ध्यान में लाने के लिए कह रहा हूं कि स्वास्त का सुरिधाओं से कोई संबंद नहीं है हो सकता है आपके घर में बहुत सुरिधाएं हो लेकिन राथ को नीद ही नहीं आती हो घंटों घंटों नहीं आती हो चार-चार गोईयां खाने के बाद भी नहीं आती हो ऐसे बहुत लोगों को मैंने देखाए हजारों करोज़ी संपत्री के मालिक है लेकिन दो घंटे की नीद के लिए तरसते हैं कि उनको नीद आ जाए कभी में उनके घर में जाता हूँ तो एक बात कि गगा जी वाई कोई ऐसा फॉर्मूला बता दो कि नीद आ जाए तो मैं उनसे कहता हूँ ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं यह दुना ऐसी इस्ति हमारे देश में है दुनिया के सभी देशों में है इस इस्ति को ठीप होना चाहिए इस द्रश्टी से मैं बहुत दिन से सोचता है था कैसे ठीप हो यह अपने देश में और दूसरे देशों में तो मैंने देखा, सुना, पढ़ा उस पर से मैंने सोचना शुरू किया कि इसको छीप कैसे किया जाए अपने ही भारत देश में 33 करोर लोग जो चिकित्सा ले सकते हैं वो गंधीर बीमार है और 70 करोर जो नहीं ले सकते हैं उनकी तो बागी क्या है इन लोगों को कैसे छीप कर सकते हैं तो एक बाद मैंने सोचना शुरू किया शायद होस्टिकल की संख्या बढ़े डॉक्तर जादा हो जाए तो ये चीप हो जाएंगे लेकिन मैंने एक दिन हिसाब जोड़ा कि भारत में 20 लाख डॉक्तर हैं जो रजिस्कर्ड हैं दस लाख डॉक्तर हैं जो अन्रजिस्कर्ड हैं तीस लाख डॉक्तर इस देश में काम कर रहे हैं फिर भी भाईजों की संख्या बढ़ रही है कोई गारंटी लेगे कि ये एक करोर हो जाए तो बरीश कम हो जाए हमारे देश में 1947 में जब आजादी आई थी तो 70 करोर रुपए साल की दवाएं इस देश में बनती थी आज इस देश में 70 हजार करोर रुपए साल की दवाएं बनती है फिर भी सुख नहीं मिल रहा है बीमारिया कम नहीं हो रहे तो बीमारियों को कम करना है और सुखी होना है तो शायद इसका कोई अलग रास्ता है ये सोचकर मैंने पढ़ना, लिखना, अभ्यास करना शुरू किया तो समझने आया कि बीमारियों का जो संबंद है वो सीधा सीधा जीवन शेली से है खान पान से है आचरन दोहार से है सीधा सीधा संबंद दुनिया में सभी बड़े डॉक्टर्स अब इस बात को सुविकार करते है कि 90 प्रतिशक बीमारिया साइको सोमेटिक होते और साइको सोमेटिक बीमारिया अगर 90 प्रतिशक है तो साइको सोमेटिक होना तो सीधे सीधे अपना विवार, अपना आचरण, अपना खानपान, अपना रहन सहन इससे जुड़ा हुआ है अपनी प्रकरती से, अपने पर्यावरण से, अपने वातावरण से जुड़ा हुआ है तो मैंने इस ग्रश्टी से देखना शुरू किया कि हमारे भारत में रहने वाले लोगों के बारे में ये सोचू कि इतनी बीमारिया क्यों हो रही है तो पता चला कि हमारी जो प्रकर्पी है हमारा जो बातावर्ण है हमारा जो परियावर्ण है उसके विपरी हमारा जीवन शेली हो गई है हमारी तो प्रतरती परियावन बातावन है उसके ठीट कुविंटी हमारी जियोशारी हो गई आप दिलेगे हमारी प्रतरती, हमारा परियावन, बातावरन कैसा है भारत जुनिया का एक अधुबद देश है मैं यह बाद 33 देशों को देखने के बाद पहा हुँ मैंने दुनिया में लगब तेरीस देशों का प्रवास किया उन सफ़ोर देखने के बाल में ये कह रहा हूं कि भारत दुनिया में अदुभू देश है और हम कई बार करते हैं भारत महान देश है तो इसकी सच में कुछ महानता है जो दूसरे देशों में नहीं आप बोलेंगे उधारी के लिए मैं एक उधारी देता हूँ दुनिया में ये अकेला देश भायत है जहां पर 16 तरह के मौसम है अगर तक्रीपी शब्द में कहूँ तो 16 क्लाइबे के जो भी से निस देश जो किसी दूसरी देश में है 16 एक और छो एक साथ एक ही देश यूरोब में आप भूमने जाईए अमेरिका में जाईए कनाडा में जाईए तो ज़यादा से ज़यादा दो क्लाइबे के जोंस हैं वहाँ पर एक ठंडवाला और एक भयंकर ठंडवाल दो इक्लाइमेट दोगस हो, धंडवादा मने तापपान होगा 4-5 दिन में और भयंकर धंडवाला तापपान होगा पुरे उरोप में और अमेरिका में यह हांद है, तो अफ्रिका में दो ग्राइमेट टोंस हैं, एक गल्वी में और भयंकर गल्वी वाला अगल्वाला तो लेजगे नích हैं, तो बारिश वाला और भयंकर वाश़ा यह अगर आप ब्राजी जैसे देश में चलिजाए, तो आप हैरान हो जाएंगे, साल में आच मही ले बारिश होती ही रहती है, ability अच महीले, सूरज निकलता ही नहीं है, धुआ धार, मुसला थार बारिश लेती है, आच महीले, और ब्राजिल जैसे देशों का इतना बुरा हाल है कि कपड़ा सुखाना हो तो धोले के बार 15 दिन 20 दिन लग जाते नाराम से सुखने कई बार बॉशी मशीन फेल हो जाते हैं इतनी हुमिटी होती है तो लेटिन अमेरिका में दो क्लाइमेट जोन से हैं बारिश और भाहिकर बारिश योरोप और अमेरिका में दो क्लाइमेट जोन से हैं खंड और भाहिकर खंड अफ्रीका में दो क्लाइमेट जोन से हैं गर्मी और भाहिकर गर्मी भारत में सोलर क्लाइमेट जोन से हैं इसी द में आज़ा है अफ्रीका में आप जानते हैं वहायंकर आजा करनाटक में आजाएं, मलना नहीं आजाएं, तो आपको ब्राजील दिखाएं देजाएं अगर इस देश में आपको ठंड और भेर कर ठंड देखनी हो, तो हिमाचल प्रदेश आजाएं, जम्मु काश्मीर आजाएं, उत्तरांचल आजाएं, आपको स्वीडल और बेंग मार की निज़र आजाएं अगर ऑस्ट्रेलिया का दलडल इलाका देखना हो, कीचरवाला, तो इसी देश में बिहार आजाएं, बंगाल आजाएं, खूब कीचरवाला इलाका देखने को आपको बेंगाएं दुनिया का कोई भी क्लाइमेटिक जो देखना हो तो भारत में है मैं मांदा हूँ ये भारत की सबसे बड़ी महांता है जो किसी देश में है और ये क्लाइमेटिक जो सबके सब एक साथ भारत में है इसका कारण क्या है मैंने बहुत दूढने की कोशिश भी तो पता चला कि दुनिया में भारत एक ऐसा अजूद देश है जहां सूर्य भगवान की सबसे वई करपा है इस देश में सान में दो-चार दिनों को छोड़ कर कोई एक दिन ऐसा नहीं आता जो संडे ना हो संडे माने सूर्य कर दे बारत में साल में तीन सो पैसे दिनों में से पाच साथ दिनों को छोड़ दिया जाए तो एक दिन ऐसा नहीं है जो संडे ना हो और यूरोप और अमेरिका में तीन सो पैसे दिनों में से 15-20 दिनों को छोड़ दिया जाए तो एक दिन ऐसा नहीं तो संडे हो वहाँ सूरी का प्रकाशी नहीं अमरिका यूरोप में तो आठ महीने सूरज का गर्शन नहीं होता इतनी ठंड और गर्फ का इलाखा है सूरज ही नहीं निकलता सूरी दिखाई नहीं देता और इन देशों में कभी गलती से सूरी लिगन आया तो वो लोग पागल हो जाते और इतने पागल हो जाते कि कपड़ उतार के फिर देते एक कम नंग धड़न समुद्र के किनारे लोगना शुरू कर देते हैं को कि सूरी का प्रकाश चाहिए उससे ही विटेमिन बी लिगता और अगर उनको अपने देश में ना मिले तो वो बागलों की तरह से भारत में भागभाग के आते हैं और सब कपड़े उतार उतार के यहां के समुद्र तकम पर लोग लगाते रहते हैं आपको लगता है यह मूर्ख है, मूर्ख नहीं है उनको सूरी का प्रकाश नहीं मिलता, इसलिए शर्द उतारते हैं, पैंट उतारते हैं, सब उतार की लिगता है वो अश्रीन का नहीं पहला कि वो इतने गरीब है कि उनको मिलती नहीं है धूप, वो धूप खाने के लिए जहाँ है अब भारत सरकार दुनिया में अकेली सरकार है जो धूप पर टैक्स नहीं लेए हाँ, सुर्य प्रटाश पर यहां कोई टैक्स लेए मुफर्त में हैं सबको हैं, जितना चाहो उतना में हर दे लेगो, रोज रोज लेगो हजार साल से अगले हजार साल का, यह अद्बुद देश है, तो वो यहां आते है, सुर्ज की धूप लेने के लिए आते है यह होने समझने की ज़रूरत है, इस देश पर सुर्य भरवान की अद्बुद क्रपा है, और जिस देश पर सुर्य की क्रपा हो जाए, वहां सब की क्रपा हो जाती है, क्योंकि ब्रह्मांड को चलने वाला सुर्य ही है इस सूरे ब्रह्माणी की शक्ति अगर कहीं है तो सूरे नहीं है अब आप जो सरल सरल करीके से इसको समझवा अगर यहाँ सूरे है तो temperature ना variation है तापमान मैं अंतर है और यह तापमान का अंतर ही है जो बारिश लाता है ये तापमान का ही अंतर है जो हवा चलाता है तबन होती है बारिश होती है धूर्बरी आनिया होती है सुखी हवा चले गीली हवा चले ये सब तापमान की अंतर सरी होता है तेम्परिचर वैलेशन और टेम्परिचर वैलेशन वही होगा जहां सूर्य होगा तो सूर्य भरवा कि परते ही अंतुरन निकलता है पूधा बनता है पेर बनता है पेर बन के क्या क्या हमने लेता है दुनिया के जिन देशों में सूरी नहीं है अच्छे से अच्छा वीच खेक में डाल दो कुछ नहीं होता अनार होता है नहीं होता तिर कहने लगा आदु आप यह राजीएं कितनी देर कूचेंगे मैं एकी बांकि मैं कह देता हूँ कि दुनिया में जितनी मीची वस्तूàng हैं वो हमारे अब होती ही नहीं जितनी मीची वस्तूबं हैं जिनने प्रकरती की मिठास है वो थुरे जर्मनी में कहीं नगी होती तो फिर मैंने कÂछ आप खाते हो आम भी खाते हो पेला भी खाते हो गन्दा भी खाते हो आता कहां से और यो सब आपके वेशसे हाई लाला Prince पूरे जैन्मनी में हरे पत्ते वाला कुछ भी नहीं होता है। पत्ते वाला कुछ नहीं होता है। तो कुछ चीज़ें बोलतें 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 लिखना चुनों किया पितने का यारत नहीं लिख सकतें। क्योंकि भारत में 14,000 वस्तुवें होती है। छेट में, जंगल में 14,000 वस्तुवें होती है। फ्रांस एक छोटा सा देश है। जहां अंगूर हो जाता है, पर थोरी लीची हो जाती है। बाकी और कुछ वहां भी नहीं होता। अमेरिका पे भी यहां है। तीन-चार चीजों के अलावा पांच भी कोई चीज उनके आप भी नहीं होती है। क्यों? सूरी का प्रकाश नहीं है। अब सूरी का प्रकाश नहीं है। तो कुछ भी नहीं होगा धर्की में से। और सूरी का प्रकारश उनको दो धाई में मिलता है, उतने ने जो होना है वो हो जाता है, यहां पूरे साउग मिलता है, तो यहां सब कुछ है, क्योंकि सूरे है, वहां कुछ भी नहीं है, क्योंकि सूरे नहीं है, यह यूरोप और अमेरिका बहुत बरी है, उनको सूरेच की जो कमिन मिलती तो राग में क्या हिपसाब रोड़ते रहतें कि शरीर में अगर थो ढूले सी आएंग्ए अगर इंडरें। अगर Olay तरह को कुछ न Juliet a कुछ न कुछ कमी आने वाले है उस चैन्ली क मूरती करने के लिए तरह तरह के इंजेक्शन तरह की गोलिया, तरह तरह के टॉनिक्स, तरह तरह के आगर उनको कहिए इम्म्यूमिटी बढ़ने वाले सिस्टम्स या उनकी टेक्निक्स वो राप्ते नेसी में लगे रहते हैं जो हमें सब कुछ मुफ़त में दिला हुआ है हमारे पास सूरे है, सूरे का प्रकाश है उसके हिसाब से हमारा पूरा परियावरिन है वातावरिन है अब जहां सूरे है, सूरे का प्रकाश है वैसा परियावरिन, वैसा वातावरिन तो जीवन शेली भी हमारी उनसे अलग है जीवन शेली में हमारे अलग क्या होने का है हमारी जीवन शेली में सबसे बड़ी महत्व की बात ये है कि बहुत निवस्थित हमें चलना है हर हिसाब से ये कैलकुलेशन के साथ क्योंकि सूरी जो है पूरे कैलकुलेशन से चलता है सूरी के perfect calculations है और सूरी के calculation है इसलिए दिन रात है इसलिए सर्थी दर्वी है इसलिए वर्साथ है इसलिए अन्य-ण्य-ण्य सब चीज़े है अगर ये perfect calculation सूरी के खतम हो जाए तो शायद ये देश भी खतम हो जाए और ये विशेष्टा इस देश में रही है इसलिए भनवान को भी जनम लेना हो तो वो भारत को पसंद करते है आपने वो सुना बहुत महात्माओं के भूँ से कि मनुष्य जनम दुर्व है और भारत में तो और भी दुर्व है मनुष्य जीवन मिले तो ये दुर्व है और भारत में तो और भी दुर्व है ये बात ऐसी है कि यहां आपरियावरन बहुत अगुद है जो दुन्हीना के दूसरे देशों में नहीं है तो अगर हमारा परियावरन हमारा बातावरन इतना perfect है तो हमारा जीवन भी बहुत perfect होगा और उस perfection में और यूरोप के perfection में थोड़ा अंकर बजा तो यहां पर बहुत सारी माताइं बहने है आपको सुनकर यह ताजुग लगेगा कि यूरोप की कुल आबादी पूरे यूरोप की कुल आबादी 27 करोर है इसमें 23 देश शामिल है दो देशों को छोड़ कर सब देशों की आबादी एक दो करोर के आसपास है बिटेन और जर्मनी और सौरी फ्रांस तीन को छोड़ दें जिनकी आबादी 5-6 करोर के बीच में है बाकि कोई 1 करोर कोई 80 नाद कोई 70 करोर ऐसे 23 देश है इन 27 करोर देशों में कलिपना करें कि 12 करोर महिला या 13 करोर महिला और 13 14 करोर पुरुश 13 करोर महिला के वूहरोप में रहती हैं किसी को भी दही से मंक्कन निकालना देन आता और ये तो मैंने बड़ी बात बोल दी है अब इससे आगे बोलने जा रहा हूं किसी को दूद से दही बनाना मिलना आप सोख सकते हैं तेरे करोड माता हैं यूरोप में पहले जानती नहीं हैं कि दूद से दही कैसे बनाया जाता है उनको कभी पूछो, क्या आप दूप से दही बनाना जानते हैं, नहीं क्यों नहीं जानते हैं, उन्हों नहीं जानते हैं, उन्हों नहीं जानते हैं, इसको कम्पनियों को जानना चाहिए, तो कि कम्पनियां ही दही बनाएके देते हैं, और कम्पनियों पे काम करते हैं वाली तो औरी माता हैं वो भी दी मता है। तो रही तो लानते नोई है, तो रही जैसा, एक पडार पॉता है उसको योगकर्ट आयोた्टे उसी को नहीं के खाते हैं। वो धही नहीं है। रही जैसा है। और योगर्ट खाखा तो विमार करते हैं, क्योंकि उसमें दही जैसा कुछ भी नहीं है। मैं एक बार बेन वार गया था, और एक बार हॉलिंग गया था, तो वहां में ने माताजी के हाथ के बनाए हुए खाकरे लेते गया था। आपने सुकुल गुजिरा की खाकरा समस्ता है। तो मैं जबी भी विलेश जाता हूं तो मेरी माँ को कहता हूं खाकरा बनाके जेद्रत्यों कि ये एक ऐसा अगुद्ध पधार्त है जो तीन महीने भी दिपता। और मैं संपो शाका हरी हैं तो वहां के होटल में खा नहीं सकता है को कि वहां शाका हरी खाना मिलना बड़ा मुश्किल होता और मिलता भी है तो बहुत महिना होता तीन गुदा महिना खा नहीं सकता है। तो मैं खाकरा लेके गया, खाकरा हम सब भी जानते ही यहूं के आखे से बनता है। तो मैंने एक हॉलेंड के प्रोफिरसर को खिला लिया कि देंको यह कुछ है खाओ। तो उसमें पूछा यह क्या है तो मैंने खाकरा। तो उसका प्रमींसेशन को नहीं कर पाया। तो उसमें खाना शुरू किया तो उसमें पूछा सबसे पहला प्रशन कि भारत में खाकरा बनाने की कितनी फैक्ट्रियां हैं। तो मैंने का भी यह इसकी फैक्ट्री नहीं होती है। तो उसमें का यह कैसे हो सकता। फैक्ट्री नहीं होती, माह नहीं होती। फिर कौन बनाता है तो मैंने का मेरी माँ ने बनाया तो वह गाता है इतना गोल हाथ से बनता है मशीन होगी तो मशीन का नाम बता मैं वो इंपोर्ट करके लाओंगा भारत से और अपने घर में लगाए तो जितने दिन पहले उसको खिलाया वो मानी नहीं पाया तो उसको मैंने कुछ घरों में भेज़ दिया जहां खाकरा बनता था वो पागल हो गया और इतना पागल हो ग यह कुछ विश्वश पात है हमको दही बनाना आता है दूट से दही बनाना यूरोप में 12 करोड माता उनको नहीं आता अमेरिका में 15 करोड मैदा उनको यह नहीं आता लेकिन अमेरिका में किसी को नहीं आता दूट से दही कैसे बनाना जा यहीं उनको नहीं मादूना तो द बठावेंसे मक्खन लिकालते हैं, मक्खन को गरब करते हैं, फिर घी बनाते हैं, जिसकी मिनीमम लाइफ सौ साल तक वो सकते हैं। बटर वायन तो एक साल भी नहीं तेखता। तो यह उधारन मैंने सिर्फ इसलिए दिया, कि हमको कुछ आता है उनको नहीं आता। क्यों? शायर उनको वो सब आये, उसकी गुझाईश नहीं है। क्योंकि ग्यान भी वही होता है जहां आधार तो हो। ग्यान बिना आधार पर कहां ठिकेगा। हमारे पास कुछ बूद आधार है, इसलिए इतना ग्यान हमारे पास है। उनका मूद आधारी नहीं है, ज्यान कहां से आये, और आये तो टिके कहां, दुनिया में सबसे जल्दी खराब होने वाली, अगर कोई एक बस्तू है ना सबसे जल्दी, तो वो है आम, आम, मैंगो, दुनिया के सब होर्टी कल्चरिस्ट ये मानते हैं, कि सबसे जल्दी कुछ खराब होता है दुनिया में तो वो आम है, दूसरे नंबर पर अंगूर है, तीसरे नंबर पर फिर ऐसे ऐसी कई चीज़े हैं, तो जो आम सबसे जल्दी खराब होता है, उस आम को हिंदुस्तान की माता है, इस तरीके से जवस्तित करती हैं, कि 20-20 साल, 25-25 साल का लगे आम क अचार खाया, इसी देश में खाया, किसी योरोग की माता आपको पूछ के देख लो, बागल हो जाएगी कि ये संभव है, ये इस देश को संभव है, मैं एक बार अंग्र प्रदेश के प्रवास के गर्या, सिर्फ अंग्र प्रदेश एक मही में मैंने भूमा, 500 तरह के आम क अचार, सिर्फ आंग्र प्रदेश के, पूरे भारत में आंग्र प्रदेश ये सिर्फ एंटीस राज्ये हैं, बताने कितने हजार तरह के आँखे अचार, ये नॉलेज है, और इसी को फंक्शनल नॉलेज कहते हैं, एक होती है नॉलेज और एक होती है फंक्शनल नॉलेज, नौलेज का माने सिर्फ ज्यान, फंक्शनल नौलेज माने व्यवहारी ज्यान, व्यवहारी ज्यान उत्पादन लेता है, ज्यान मन को तसल्य देता है बस, हमारे इस हिंदुस्तान में घर घर में जो व्यवहारी ज्यान है, अधुद्ध है, मैं इसी देश का ये कुधारन और यूरोप में और अमेलिका में कभी भी आप जाहिए, तो उनके पास ले देके एक ही धान में है खाने को, उसका नाम है गेहू, दूसरा को धान में उनके पास खाने को, मक्का होती है, लेकिन सिर्फ सोवियक संग और उसके आसपास के राज्यों, यूरोप का कुछ हिस्सा उनको खाने के लिए जो चीज बनती है, वो एक और एक ही चीज है, जिसका नाम है दबल रोपी, पाव रोपी, वो एक ही चीज बनाना जानते हैं, और वो भी घर में नहीं बनाना जानते, फैक्टरियां हैं उसके, और चक्र क्या चलता रहता पूरे अमेरिका और यूरोप हैं, आप किसी दिन अमेरिका और यूरोप चले जाएं, किसी बड़ी सबक पर खड़े हो जाएं, बस देखते रहिए कि क्या गाडियां जा रहे हैं, और क्या गाडियां आ रहे हैं, लगमी लगमी गाडियां, अगर आप उनका दर्वाजा खोल के देखें, तो या तो उसम जाएं तुकानों पर खाना, फिर गाडियां खाली हो जाएं, तो फिर गनहु का बाडियां ले जाना, यहीचक कर चलता है, और अमरिका और यूरोप की सर्वां पर 80% हो इसी प्रख़ें की चलते हैं, एक्टी पर से, लंबे लंबे बैंग, लंबे लंबे ट्रक, गेहू बढ़ा है या तो डबल रोफी पाउरोफी, अब उनको पूछो कि भाई, ये डबल रोफी पाउरोफी जो गेहू से बना के खाते हो, कुछ और क्यों नहीं खाते हैं, तो उनका इसका कुछ और भी बन सकता? तो उनको पता ही लिए, कि जेहू से और क्या क्या बन सकता है, एक दिन मैंने मेरी माँ को कहा कि आप क्या क्या बना सकती हो, जेहू से वो मुझे लिस्ट करा दो, तो मेरी माताजी ने 33 चीज़ों की लिस्ट बनाती, कि जेहू से ये 33 चीज़ों बन सकती है, दल्या बन सकता है रोटी बन सकती है, रोटी कितने तरह की बन सकती है, एक तो बहुत नरण वाली रोटी बन सकती है, एक करण वाली रोटी बन सकती है, एक बाकरी बन सकती है, एक रोटी ऐसे 33 में लिख डाले, फिर परोस्ती माताजी के पास पहुंग गया, उन्होंने पंद्रे चीज़ें और और आखरी कोई चीज जो हो सकता है तीन सो, एक ही नहुंसे ये यूरोप में जाके मैं किसी को भी बोलता हूँ कियाते है राजी भाई गप मायते है एक्सेजरेशन करें मैं ल्याख्यान देने कई बार विलिशों में भी जाता हूँ उन्हों उन्हों को ये बताता हूँ को गयते है इस इस आल एक्सेजरेशन वो बोलते हैं ये साथ अपके शायोप्ती है इक इस हाई लिए इंपॉसिबल यह उसे कोई दूसरी चीज बन सकती है सिवाई जबन रोगी पाउड रोगी के उन्होंने जिन्दिगी में कभी देखा लें सुना भी ने, सोचा भी ने वो यहां होता है ये सारे उधारन देवे के पीछे मेरा एकी मकसद है कि इस देश में फंक्शनल नॉलेज बहुत है व्यभारिग ज्यान बहुत है और इस देश में तो ग्यभारिग ज्यान है वो माताओं बहनों को बहुत है और ये ज्यान के लिए इस देश में कोई युनिवर्सिटी नहीं है है क्या खागरा बनाने की कोई युनिवर्सिटी देखिए रोटला बनाने का कोई है कॉलेज है यहां है रोटली बनाने का कोई कॉलेज चलता है धंतरी में नहीं देता पुरती आमका अचारगाने का कोई यूनिवर्सिटी मेनिजमेंट कॉलेज कोई कैटरिक कॉलेज चलता नहीं है जो फंक्शनल नॉलेज माताओं बेहनों के पास है युनिवर्सिटी कॉलिजिस का ने वो माताओं से माताओं को माताओं से माताओं को पीडी दर पीडी हजारों साल लाखों साल से चला अगर ये माताओं को हजारों लाखों साल से ग्यान चला आ रहा है तो एक बार मेरे मन पे आया कि ये शुरू तो कहीं से हुआ होगा किसी दे तो शुरू किया होगा इस ग्यान को तो पता चला कि इस देश में लाखों साज पहले या करूरों साज पहले जब से भारत है भारत की उम्र के बारे में अलग अलग करेकी मानिताएं है कुछ लोग बोलते हैं भारत पाँच हलाद साल पुराना देश है वो लोग गिनते हैं महा भारत से कुछ लोग बोलते हैं कि भारत सब्त्रे लाग साल पुराना देश है वो गिनते हैं राम और रावर के एक दिसे कुछ लोग बोलते हैं कि भारत आठ करोर वर्ष से भी जादा पुराना देश है वो किलते हैं बगवान महावीर स्वामी के पीडी के सबसे पहले फिर्थान कर से और फिर मैं हिसाब जोड़ता हूँ कि भारत अभी से है शायर जब से सूरे है मुझे ऐसा है तो अब हम यह मान लेंगे करोरों साल पुराना देश है यह कोई एक तो साल का देश में तो करोरों साल पहले का यह ज्यान चला आ रहा है राम के जमाने में भी यहों से मोटी बनने की या चावल से बहुत सारी चीज़े बनने की कहानिया मिलती है रामाइन में हैं, रामचरित्मानस में हैं, कालिदास के रगवणशम में हैं, कंप रामाइन में हैं और राम का साल सारे सत्रे लाख साल से पहले का है समय उस समय भी चावल से क्या-क्या वेंजन बनते हैं यहूं से क्या वेंजन बनते हैं अचार खितने तरेखे हैं, चक्पिना खितने तरेखे हैं, उसका गितने डिस्क्रिप्शन शाहिद राम के पहले भी होगा शाहिद हमारे पहले तीर ठांग करके समय से होगा तो ये करोडो साल से पहले का फंक्शनल नालिज है, चला रहा है किसी ने शुरू किया होगा तो जैन समाज में बहुत सारे सादू संतों से मिलता रहता हूं तो वो कहते हैं हाँ हमारे तो तीन ठंकर है इनी से ये ज्यान शुरू हुआ कुछ ऐसे तीन ठंकर होए जनोंने खेशी करने का ज्यान दे लिया और इसकी किताबें तो बहुत बाद में लिखी गई हैं पहले तो यह सा मौकित था बोलना सुनना और ना सुनना और ना सुनना किसी ने सुना आगे बोला उसने सुना आगे बोला उसने सुना आगे बोला प्यूडी दर प्यूडी ये ऐसे चलता है बाद में शायर इस ज्यान का क्लैसिफिकेशन हुआ क्लैसिफिकेशन माने वर्गी करन कुछ एक ज्यान है एक हिस्से का है दूसरा ज्यान दूसरे हिस्से का तो माली जे हमको चिकित सा का कुछ ज्यान है तो उसका वर्गी करण करके हमने कहा कि ये चरक सहिता हो गई ये शुशुप सहिता हो गई ये बाग बटकी सहिता हो गई यह श्टानग हो गया यह श्टानग सद्बर हो गया किस तरह का चिकित सी ह्जान एक तरह की चीज़ों खानपान का दूसरे तरहुदे, रहल सहन का आचनrän का तो ये घ्ञान थोड़ा वर्विर कला होता गया वल्भी करां होते समय कोई विशिशर के लोग निकले जिनकी अथॉरिटी की इस ग्यान का तो उनके नाम से हमने इसको याद रखना शुरू कर दिया जैसे चरख रिशी पहुत बड़ी अथॉरिटी थे मेडिसिन के बारे में हो सकता है चरख रिशी के पहले कोई और भी बड़े रहे हैं लेकिन हमें याद नहीं है इसी तरह से सरजली के बारे में बहुत बड़ी अथॉरिटी थे शुश्रू तो उनके नाम से हमने रख लिया याद रखने के लिए नाम जो है एक बहाना है नाम अंतिव नहीं है इस देश्रू अंतिव से मतलब उन्होंने ही सारा ग्यान दिया है यह नहीं कहा जा सकता उनके पहले से किसी और में भी दिया होगा उन तक आया है उन्होंने कुछ जोड़कर उसको आगे बढ़े तो यह है भारत के भारत अब मैं आता हूँ आज के विश्र के कि अगए यह नहीं के वहाए ज्यान हजारों लाखनों करूरों साल से इस देश में है कि ठांकरों का विया हुआ रुशिमुनिओं का विया हुआ तो इस ज्यान से हम बंचित कैसे हो गए करूरों साल से ये ज्यान हमारे पास रहा बीच में क्या हो गया हमको बीच में हजार साल इतना बुरा समय आया इस डेश में, कि हम अप्री जान से परनशित हो गए हजार साल वो समय क्या था दस्वीर श्तात्ती से लैंकर करूं। और बीस्वीर श्तात्ति करूं। विदेशिवों के हमले हमारे बूपत भोगए। हजार से जाज़ा विदेशी हमले इस देश पर हुए पिछले हजार साथ एवरेज लिका लो तो हर एक साल का विदेशी हमला और ही जब विदेशी हमले हुए तो इसमें हमारी लूट हुए हमारा धन संपत्ती इसमें चला गया और हमारे शास्त्र भी इसमें लूट लिए गए, किताबों भी लूटी गए, पुस्तकें भी लूटी गए, तो ये लूट मारके लोग ले गए यहां से, हम उससे बंचित हो गए, जब बंचित हो गए तो हमें पता ही नहीं रहा कि हमारा अपना क्या था, तो विरेश्णों विरेश्णों ने आकर हमको जो कुछ सिखाना शुरू कर दिया, हमने उसी को ग्यान मानकर अपने जीवन में धारण करना शुरू कर दिया, आज जी हमारी जो पीड़ी है, आप और में, हम सब एक ऐसी अन्भी सुरंद में खड़े हुए हैं, जहां पर हमें अपने ज्यान स बारे में जानकाली नहीं है या बहुत ही कम है, विरेश्णों हमने कुछ सिखा दिया और बता दिया तो उसी को लेके हम डोंट लीट रहे हैं, हम बहुत ग्यानि हो गाए हुए है कि जो विरेश्णों का ज्यान हमने ले लिया, वो ग्यान आया है एक अलग तरह के बातावरण और पर्यावरण से वो बातावरण पर्यावरण कैसा है वहाँ सूरी है ये सूरी का प्रकाश ही नहीं है तो उनकी जीवन शरी और हमारी जीवन शरी में जबी आस्मान का लता है आपको वालूरे दुनिया में कुछ ऐसे देशे हैं जहाँ छे महीने की रात होती है और छे महीने का दिन होता है अगर छे महीने की रात और छे महीने वाले दिन के देश में से कोई ग्यान आए और हमाये उपर वो लात लिया जाए जहां हर 24 गंटे में रात और दिन बदलते हैं तो क्या तवारा होने वाला है उस देश का कल दने के लिए जहां 6 महिने का दिन और 6 महिने की रात है उनका अपना ज्यान खास करेता हो जिनको नौर्डिक कंट्रीज के आस्पास का यह वाला जाता और यहां हर 24 गंटे में दिन रात बदलते रहते हैं हमारे ज्यान दूसरे तरह पा कोई एक देश है जहां पर रात बहुत लंगी होती है दिन बहुत छोटा होता है शाम के सारे चार बज़े ही रात हो जाती है ऐसे बहुत देशों दिन आ हो और यहां तो साम 6-7 दूसरे तरह जिन रहता है हमारे ज्यान देश ऐसा है तो जिन देशों में राते लंगी होती है उनका कुछ खास तरह का जीवन शेही होगा यहां रात एक लंगी नहीं है तो यह दूसरे तरह की जीवन शेही होती यह उलारे देटर में आपके दिमाग में सिर्फ बिखाना यह चाहता हूँ कि अलग-अलग देशों की अलग-अलग जीवन शेही होती है अलग-अलग संस्कृतियों की अलग-अलग जीवन शेही होती है अलग-अलग सब्धिताओं की अलग अलग जीवन-शेली होती है क्योंकि महाग परियावराण वहाँ की प्रकृती, वहाँ के वातावराण के साथ से वो चलता है अब कोई देश, दूसरे देश की जीवन-शेली अपनाना शुरू करते तो वो मूरख और महा मूरख यह कहता है अपने देशों की जीवन शहली और परियावर्ण बातावर्ण को भूल कर दूसरे देशों की जीवन शहली परियावर्ण बातावर्ण को हम अपनाएंगे तो मूर्खता में जाएंगे और इस मूर्खता का अंतिव चरम वहां होगा जब हम स्वास्त से धेरत अलब हो जाएंगे और बीमारी होना डूप जाएंगे हमारे भारत में ऐसा ही हुआ है पिछले धाईसो साल को अम्हेंजों की गुलामी में रहे धाईसो साल से पहले हैं मुसल्मानों की गुलामी में रहे इस गुलामी के दोड़ान जिनों ने साशन किया उनके ही ग्यान को हमने अपना ग्यान मान लिया कुछ मुसंपा लाए जो राजा बनकर बैट बेट बेस देशन उन्होंने कुछ ग्यान लाया तो हमने मान लिया यही हमारा ग्यान फिर अंग्रेजों ने साशन किया अंग्रेजों से पहले फ्रांसीसियों ने किया उन से पहले डच लोगों ने किया और उन से पहले पुर्तलाली उने किया तो पुर्तलाली डच अंग्रेज फ्रेंच जो कुछ गयान लाए हमने उनको भी मां लिया कि यही हमारा गया हमारा अपना जो गूमल ग्यानी था वो कहीं गया है उसको नहुंने पढ़ना समझना कोशिश किया जो बाहर से आया हुआ था उसको अपना बना लिया अब तक्रीफ की बात ऐसी हो गई कि भारत में अपना मून ग्यान जानने वाले जो लोग है लेकिन हमने उनको महर्थ देना कर दिया इस देश में आज भी सादो संथ महात्मा है जो भारत का मून ग्यान जानते हैं वो आपको बोले गे आपको वह दिए braking आज अदम करें और को neur ा जाए और यहां एक ल्याक्षान देदे नेचरोगाजी पर तो आप तालिया प्रिफिंट हुए यह को बड़ा ज्यान आद्वी वो नेचरोगाजी हमारी महाराजी सबीले से शांतर रोज सुनाते हैं तो हमको रखता नहीं है कि वो कोई ज्यान विदेश का आके बोलेगा उसी बात को बहुत अच्छा यह प्राणयाम को लिए हिंदुस्ताने सिखाए कुछ खास बात नहीं कोई विदेशी आके कहने लगा रहे बहुत अच्छी बात है राम देशी मुझे कहते राजी भाई जब से मेरी विदेश यात्रा हुई है भीड बढ़ रही है मेरे आदेश क्योंकि हमना विदेश होके आगया ठपता लग गया मेरे उपर में कि मैं फॉरें बिटर्न हूँ तो मेरे ज्यान की मत बढ़े तो यह हमारी अपनी मुर्खता है और इस मुर्खता में हम डूख गए है इसलिए हम अपने जीवन से अलग हो गए है और इसलिए भीमारियों में दूख है ये मुझे ऐसा रखता है अगर हम फिर से अपने ग्यान में वापस आजाए है तो शायद यह बीमारिया हमारे जीवन से चली जाए इस द्रश्टी के अकठा करना शुरू किया और ना सिर्ञ को बनी उसको बता रहा तुम इसको करो और विजल्ड देखनें क्या भी आणिके तो हिरान होगी इतने अच्छे रिजल्ड के लोग सोचने रहाते हैं कि राजी ना चुमने बडली और हमारी ये बीमारिया चीख होगे खान खान के तरीके बदल दिये हमारी ये बीमारिया चीख होगे आचान विवहार का तरीका बदल दिया हमारी ये बीमारिया चीख होगे तब मेरे समझ में आया कि बीमारिया चीख करने का जो असली इलाज है, वो दवाओं में नहीं है, डॉक्टरों के पास में है, वो भारतिय ज्यान नहीं है, और वो भारतिय ज्यान हम तक कहुचे, तो शायद बहुत अच्छा पर, इस द्रश्टी से आज में आपको छोटे-छोटे कुछ सूत्र बताने आया, वो मेरे नहीं है, भा उन में से एक है चिकित्सा का शास्त्र, चिकित्सा का भारतियों कोई शास्त्र में है, यह आप ध्यान रखिए, जो की शास्त्र है वो जीवन जीने का, आयुरवेद है ना, तो चिकित्सा का शास्त्र में है, वो जीवन जीने का शास्त्र, कैसे जीवन जीने है, वो आयुर सबस्क्राइब सिखाएं जवाएं क्या खाएं यह आयुरुवेग में सबसे बात में आता है आपके से अगर कोई आयुरुवेग के वैदे नहां बेखे होंगे ही तो उनके लिए मैं इस पोछी सी जानता ही कि आयुरुवेग में दवाओं का इस्थान मात्र बारे प्रतिशक है अगर सो प्रतिशक पूरा हम मानें तो दवाओं का हाल सिर्फ बारे प्रतिशक तक सीमित है उसके आगे खान पान रहिं सहन रीत विवहार आचार विचार इन सबसे बोड़ा है तो मैं भूनना शुरू किया कि कहां से मिलें तो भूम भूम के बड़े-बड़े सादु सं कुछ लिया फिर पुरा ने शास्त्रों को पढ़ा करते परते कुछ कठा हुआ वह आपको मैं चल्ने आया और जो कुछ की मैं कहूंगा अगर आपको पास कागज पहिन है तो इनोट कर लीजे क्योंकि वह आयू मैं तो सबसे आगे होगा बंद में सबसे आगे होगा भी होगा सुखी होगा स्वावरां भी होगा किसी पर मेरबर्वी होगा और इनकी तो सूत्र है बागमट्य विशी के ये सूत्र मुझे ऐसा लगता है अब पढ़ने के बार कि ये सबी बच्चों को पढ़ाए राने चाहिए बच्च करने से कम साथ भी कक्षा से तो ये अब तो सभी विद्यार्थियों को कंखस्त हो सकते हैं और वो विद्यार्थी अपना पूरा जीवन निरोगी, निरामय, सुखी बना सकते हैं और उनका हुआ तो परिवार का हो सकता है परिवार का हुआ तो देश्टा हो ज़ए दवाओं में निर्भर महिने की कोई बातमट्र विश्टी जो सबसे महत्यों की बात कहते हैं वो अब में यहां से शुरू करता हुआ यह कहते हैं कि मनुष्य जहां रहता है वहां की प्रकरती, परियावरन और बातावरन का ध्यान उसे हमिश्टा रखना चेए जहां भी रहता है हम भारत के रहते हैं भारत में किर्वेवरान दंकरिसे हैं तो लंकरिक ऐसा है दंख़वारें संसी तोष्ण qué न was हमयों बहुत यहां घ्रण होंगी ना यहां बहुत जाफ्जादा अठी माने अमरीका जैसे बरफ भुठापों है और बारिश मिलाजीन जैसी नहीं होगी और कीछर और गेजन भी ऊस्पे में जैसा नीं मौसम यह लगव भारत में 680 जिलों में है जो इधंकरी का मौसम है वो 680 जिलों में तो 680 जिलों तक यह सब्दा के इसी तरह से लागू होती है तो बागुरत जिशी कहते हैं कि मनुष्य जहां है वहां की प्रकर्ती पर्यावरण और गातावरण को ध्यान के रखकर उसको अपने जीवन के फैसले लेने चाहे चोटे फैसले हो या बड़े क्या खाना क्या नहीं खाना कब खाना कब नहीं खाना कितना खाना कितना नहीं खाना ये सब छोटे छोटे फैसले से लेकर बड़े बड़े फैसले तक सब उसको प्रकरती परियावरन बातावर्ण को ध्यान में रखके लेंगे हमारी प्रकृती परियावर पातावादों को हम ध्यान में रखके अपनी जीवन को चलाएं तो क्या चलाएं कैसे चलाएं उसके बारे में वालबट कहते हैं कि अगर समसी तोष छेत्र में कुछ लोग रहते हैं तो उनके लिए अलग सुत्रों में लिखे जादा बारिश वाले चेत्र में कोई रहता है तो उसके लिए अलग सुत्र है बहुत ठंड वाले चेत्र में कोई रहता है तो उसके लिए अलग सुत्र है मानी भारतना उत्राण चन्द रहने वाले आज़ीं को यो सुत्र लागों नीं पढ़का जो आपको पढ़एका सब्सक्राइब头 भाते जम्हो कशमिर में जो रहेने तो नहीं नाकि कष्मिर अजन्द कशमिर उत्राण चन्द के आसपास के एरे Ladu के लिए अलग है आपको रहेंगे ताहर जहां पर आपके लिए अलग है। तो अभी में इतनी बात करोगा तो आपके हिसाब सकरें। आपके लिए जीवन कैसा होना चाहिए, जीवन शरीक ऐसी होना चाहिए। इसके लिए बावबट टिशिन चोटी चोटी बात में बताते हैं। बहुत सवर्ण सवर्ण है। आप चाहें तो याद करनें। नहीं तो कॉपी बैंके लिए और रोज इसको पढ़ते रहें। जैसे कभी आप रामचरवत मानस पढ़ते हों, भगवत बीता पढ़ते हों, शास्त्र पढ़ते हों, पुस्कत्र पढ़ते हों। ऐसे ये छोटे-छोटे सूत्र पढ़ते हों। छोटे-छोटे सूत्र उन में से पहला सूत्र। पहला सूत्र भागवत प्रिशी कहते हैं कि जो व्यक्ति सम्सितोष्ण जलवाईं में रहते हों। उनको सबसे जादा ध्यान अपनी जीवत शैली में ये रखना चाहिए कि हर काम उनको नियम से करना पड़ेगा। बिना नियम कुछ नहीं चलेगा। वो ये कहते हैं कि जो ठंड वाले हैं, वो कुछ नियमों की छूट-छाट ले सकते हैं। जो बहुत बारिश वाले अलाके में रहते हैं, उनको भी कुछ नियम की छूट-छाट नहीं सकते हैं। लेकिन समसीतो शुनालों को हर चीज का हिसाब किताब रखना है। माइक्रोग और मैक्रोडोम लेखना है। तो आपको हर चीज का हिसाब किताब करना है। सोने का, उठने का, बैठने का, खाने का, पीने का, चलने का, दौरने का, हर चीज का हिसाब किताब करना है। और जो हिसाब किताब ऐसा हो कि आपके जीवन में आ जाए। आचरण में आ जाए। सुगर से शाम तक की जो जिन्दिवी है इसमें आ जाए। तो वो बोलते हैं कि सर उस्ष्रेश्ट है और अगर उसके हिसाब से आप आचरा करना शुरू कर दें तो वो मांते हैं और कहते हैं गारिंटी देते हैं कि आपका जीवन हमेशा निरोगी रहे रोग भुप्तर है अब वो कहते हैं कि ये जो समसीतोशन इलाके में रहने वाले लोग हैं इनको सोने, उठने, बैठने, खाने, पीने, हर चीज का द्यान करता है तो मैं खाने पीने से शुरू करता हूँ और स्वास्त उसमें आता चला जाएगा वो आपके अपने आप समझने आज़े खाने पीने से शुरू करता हूँ और अन्त खर्णवा सोने उठने बैठने से चलने के पूर से खाने पीने के बारे में चलने कुशीत सवर बात बट करते हैं कि समसीतोशन इलाके में रहने वाले लोगों को सबसे जादा भ्यान अपने पेट पर रखना है क्योंकि पचन शक्ति उनकी सरवश्रेष्ट नहीं हो सकती प्रयास पूर्वक करनी पोड़ेगी आपकी तो पाचन शक्ति है न वो सरवश्रेष्ट सामने रूप से नहीं होगी प्रयास पूर्वक करनी पोड़ेगी और वही बागवट्ट बोलते हैं कि दूसरे कुछ शेक्रों के लोग ऐसे हैं जिनकी पचल शक्ति सामने रूप से सर्वस्रिष्टों की बिना प्रयास के भी मिल जाएज़े आपको प्रयास करना पुड़े तो आपकी पचल शक्ति सबसे अच्छी हो ये वो बहुत जोड दे इनके कहते हो चाहिए सोलियर बागवट्ट कहरे हैं कि समसीतोश primo यालाके में रही वालों को पाचल शक्ति सर्वस्रिष्ट होना चाहिए अगर उख्यों की पाचल जशक्ति अच्छी है तो उनका रुवम सुखी है ये और यह ज्यान बखना तो हमारी है वाचन शक्ति सर्श्रिष्टों उसके लिए पहला सुक्त उनों ने दिया बोधनान के रिशुकवारी इसका अधर बोजन प्रेंट में पानी पीना जहर पीने के बराबर है जो लोग संसीतोष्वी छेट्र में रहते हैं उनके लिए हमारे हम जहां लोगे हम अगर खाना खान के बाद पानी पिये हैं तो बागबाट परेशी बोलते हैं कि हमने जहर पी लिया इतने करे शब्द में वो कह रहे हैं इस बाट कियो ओच्छने लेए हम सब्सक्ति कि जो संसीतोष्व इलागे में रहने वावेज मों जैसे ही खाना खाना शूरू करते हैं उनका पाचन दे पूर्म शुरु हो जागा।rences बटालों क्वरण कि ही आजर में अग्णी प्रदीत होती है। सभी कि आधी हैं जासे ही ग्रओंपकाने की वैसे ही दोले में अग्णी कि और बिर ऐ sas зв्ड करें दूश्याऊन को मिला दो अगनी नहीं तो खीर कभी भी नहीं बनेगी हमर पास चाबन और पानी नहीं जो चाबन कभी भाद नहीं बनेगा हमरकः दान हे और पानी है अगनी नहीं तो दाल नहीं पकेगी भाजी अच्छे से अच्छी है मसाला ओर भी अच्छा है अग्जी नहीं है तो भाजी नहीं पकेगी ऐसे दीसियों धारड के आप में direction तो ये कहते हैं कि जैसे रसोई में अग्जी का महत्त है ऐसे ही पेट में भी अगनी का महत्या पेट में अगनी है तो भोजन ठीक से पचेगा नहीं है तो नहीं पचेगा और वो कहते हैं कि जो भोजन नहीं पचा सके लिए उनको जीवन में 108 वोज आने ही वाले है कितना भी वो बचाओता है क्यों आने वाले हैं तो गेजे ने भोजन पचेगा तो रस बनेगा रस में से मास मज्जा रखतवीर मल और मूत्र बनेगा नर मूत्र शरीर के काम नहीं है तो बाहर में पर जाएगा मास मज्जा रखतवीर शरीर के काम का है तो शरीर उसको धारन करेगा और ये मास मज़़ा रखत गीनी ही है जो शरीप को चलाएगा बात समुझ में आती है और सीवी से आपको अग्रीन की ज़रूरत है जैसे रसोरी में वैसे प्रेट में तो अग्रीन चाहिए खाना खाते ही ये अग्रीन जल जाती है ये ओटमेटिक है आपने भोजन शुरूर किया अग्रीन प्रदीक्तों में अब ये अग्रीन तब तक जलती है जब तक कि भोजन का रस नहीं बन जाता है और भोजन का रस बनने में लगभग सामन में रूप से एक गंटा लगता है रस बनकर आगे जब भोजन पचता है उसमें चार गंडे लगता है रस बनने में एक गंटा लगता है तो भागभटे विशी का कथन है कि जब तक रस नहीं बना तब तक पानी नहीं पीना चुग क्यों? रस बनने के लिए अग्मी जल रहे है आप में गिल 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 ग्रथानी पीनिया अग्मी खांज हो जाएगी, रस्वन एगाने, भोजन सरेगा और बादबट तेतिने के सड़ा हुआ भोजन 108 रोग पैदा करेगा कौन बंजे लोग पैदा करेगा? ACVG, हाइपर-ACVG, अलसर, तत्किक अलसर, गैस बंदा, जलन होना, खटी लटाजे आना, मूने से पानी आना, ये सब, और ये तो छोचेफोट है, और अन्तमे खतरनाक से खतरनाक हो, पैठ का कैंसर, बटी आतका कैंसर, इंतिसकाइनल कैंसर, रेक्टरम कैंसर, कोलेक्टलर कैंसर वहां तक 1008 रोग तो इसलिंए आप जहां रहते हैं, उस इलाक उसका पहला सूत्र है खाना खाने के बाद पानी मत पीजिए चले ना? नहीं चले को कहते हैं कि हम तो गटागट गटागट लोता भर जब तक पी नहीं लेते चैनी नहीं होता, शानती ही नहीं होता आप बहुत गैलत रहें अगर आप खाने के तुरक बाद गोटा भरके पानी पी रहें तो मत कीजिए, बंद कर देजिए, इस आदक को बदल जहें फिर कई लों कहते हैं कि अगर खाने के बाद पानी नीदी है तो गला साफ नहीं होता तो उसके लिए विकन्थ है क्या विकन्थ है तो वो कहते हैं कि पानी छोड़ कर पोई भी ऐसा तरण पदार्थ पीजिये जो अगनी में मदद करें बाद पट उसको कहते हैं कि फ्रेट में जढ़र अगनी प्रधीत हैं तो वो कहते हैं ऐसा तुछ पी लो जो अगनी को और ज्यादा बढ़ा है शांत ना करें तो अग्मी बढ़ने वाली क्या-क्या चीजे हैं तो वो कहते हैं सबसे अच्छा है दही का मठ्था फिर दूसरा कहते हैं धूद और तीसरा उन्होंने बताया है कोई भी फल का रस खासकर खटे फलों का रस जैसे संद्री का रस मुसंबी का रस अंगूर का रस तमाटर का रस ये सब झो खट्टे रसों नीमू का रस आवले का रस अनननास का रस ये झो खट्टे रस हैं ये अग्मी को और पविथ करते हैं तो चरःट रशिशि बोलते हैं कि भोज़र के बाद या तो कोई रस पिऊ मुसमी का पीदो अंगुर का रस पीदो कोई रस पीदो खाना खाना खाने के पड़ा या तो वससे की भाल्ग और नहीं तो दूदै। है अब दूदै को पिना है मठा को पिना है मुझा क्ला उन्हें अन्हें बताई वो यह कहते हैं कि शुबता några की पिना और यह वो इतनी सख्टी से अगला वाकि बोंते हैं कि यह तीन जो और हैं रस सुबह पिना बठा दुपर को पिना दूद्चा शान को पिना इसमें इंटर्चेंगी नहीं चले लिए दूद सुबह पी लिया, मठा राथ को पी लिया, जूस दुपर को पी लिया, वो केते हैं सब क्या नाश इतना शोटे लेवन पर वो भूल गए, इतना माइकोव है, इतना लीख है रस पीना है तो सुबह ही पीना, मठा पीना है तो दूपह कोई पीना है, और दूद पीना है तो राथ कोई पीना है, तो आप खाना खाने के बाद ये तीन चीज़न पी सकते हैं, जूस पीलीजे, मठा पीलीजे, दूद पीलीजे, पानी मत पीलीजे, और आपके बने में ज्यादा प्रतिशन पानी ही होता है तो चरक रिशी अद्वत हैं वो सौरी बाद अद्वत हैं पानी मत पी वह ऐसा बोलते हैं और जूस की वह ऐसा बोलते हैं जूस में पानी है पटे में पानी है जूस में पानी है तो इसका बहुत सुन्दर उन्होंने दिया है और यह उत् लुख कर लुख के ए से क्या कमीसिए जैसा को ऊतर है अपना कोई पान कोई wrench नहीं पना कोई और यू को जिसमें आदासे तो जूस में पानी को है न वो जूस के जैसा दः ना पानी जो है ना दही के जैसा है और दूद में पानी दूद के जैसा है वो पानी नहीं है दूद में पानी दूद है मच्टे में पानी दही है और जूस में पानी फलीते रस के जैसा सादा पानी मत पी जूद में है पानी तो पी सकते हैं मच्टे में है तो पी सकते हैं जूस म बाग मठ्टे विशी के हम साथ, खाना खाने के बाद पाई नहीं पीना है, पीने के लिए तीन चीज़े हैं, जूस, मठ्था, दूर, जूस सबर है, मठ्था दुपहर को, दूर, शाम को, ये एक छोटा सा सूत्र, मैंने डाइज़टीस के सेपरों मरीजों को कहा कि तुम करो जो डाइज़टीस के परिशिंक है, जिनको किसी को भेंक है दाइज़टीस, 10 साथ से, 12 साथ से, और वो कहते हैं, कंट्रोल भी नहीं आती, तीन बाह इंजेक्शन लेतें, इंसुलील के फिम भी नहीं आती, उनको ये एक सूत्र मने बताए कि कर लो, मुफक में है, बाह ब तो जिसने भी किया है चार पांच महीने के बाद हरे में मुझे फोन किया राजी भाई काम बहुत आता है इस वह कोई बोलता है कि मेरी शुगर चार सो यूनिक के उनपर कभी नीचे रहती ही नहीं और ये एक सूपर कालम किया है तो 117 तक आगे है बिना किसी दवा की मदद के सिर्फ इतना ही किया है कि बोजन के बाद पानी नहीं किया है सुगे भोजन किया है जूज पिया है जूज पिया fu नट्रा तया राकत थेया ती tutte तो आप भी लेओ, अच्छा सूप ने, घर्चा कुछ भी नहीं, नुफत का, बस इसमें आज़ बदल है, आज़ बदलने से बदल जाते हैं, शरीर के बारे हैं, बागवाश विशी कहते हैं, ये बहुत फ्लक्सिबल है, आप जैसा चाहो वैसा वैसा, आप बदल दो, आज़ बोख्या करें, तो उनके लिए उन्होंने कहा है कि खाना धीरे-धीरे, चबा-चबा के खाएं, तो पानी की जरूनती नहीं है, और उन्होंने इस बात को बड़े अच्छे करिपे से समझाया है, कि जिसके जितने दां, उतनी बाद चबाएं, हाँ, ये याद रखने में ब बागवठ प्रेशी कहते हैं, कि जितने दां उतनी बाद चबाएं, तो तीस दांत है, तो तीस बार चबाओ, अठाइस है, तो वो कहते हैं, कि दांत के हिसाब से चबाओगे, तो बीच में भी पानी पीने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्यों मुह में जो पानी बन रहा है जिसको आप लार कहते हैं, चबाई के ज़्यादा, तो ये खुद ही इतना ज़्यादा बनेगा, कि खाना आपने आप यूचे उतर जाएगा, पानी की जरूरत नहीं पीना हैं, और उत्मियम है, बोजन को धीरे धीरे चबाओगे खाना, अच्छा, अब मैं आपको एक दू मनस्युफोली जिए हैं, गायको देखाँ, गायको सुब runway खाना खाएगी, पानी तबी दुपहर् पिये इच हैं, ये गु मनस्यु को नहीं मानदा बैस देखाँ,ने अगे गायक कि घुचे पानी हैं, और रोप क्र लुकान अपदैरे शुबस्छ को नहीं इस हुलताए है एक जानवरों और चांवरों से जाधा मूल के कभी आंपम्हे सबा गाय तो इक हर दोकिज तो हमारे मेसे चाहु तो ये गायवेत पहस हमसे जादा स्वस्त हैं, पक्षियों को आप देखो, सुबह सुबह आना चुगेंगे, पानी दुपहर को लिपिएगे, तो हर पक्षी और पशू पानी और खाने के बीच में चार गहंटे का अंतर रखता है, बागवट कहते हैं कि वो मनुष्य से खाने के बाद पानी नहीं पीना, खाने को इतना धीरे चला चला के खाना, कि वो पानी की तरह से नीचे हो चार जाए, ठीक है? नहीं समझ में आया हो, तो अभी तुरंट आपने, इस बात को समझ में नहीं आई तो तुरंग पूच्वा, जूस के पर खाना है, जूस ही ये लियान हो, जितने भी रसीले फल है, उनके खाने का समय सुबह है, जितने भी ठोस फल है, उनके खाने का समय दुपहर है, रसीले फल सुबह है, ठोस दुपहर है, आप सब को समझ में आगया, आपको भी, आगे बढ़ू, दूसरा सुथ, वाप अच्छा, दूसरा सुथ तो और भी अच्छा, वो यह कहते हैं, पानी आप पीते हैं, भोजन के बाद पीजे, कम से कम यह कढ़िते बाद पीजी, लेकिन पानी पीजी एक ऐसे, खाना जैसे खाना है, चबा चबाते हैं, तो पानी कैसे पीडा है, तो चरक रिशील कहते हैं, पानी ऐसे पीजी है, जैस करके पीन वुट वुट पानी पीना थोड़ा थोड़ा फानी पीना यह है कि आम हूँसे लोट डरा ते घंद्धक यह बहुत गलब करीका है कि गिभीला के धानी घंदेवीं औ sih फूनटा यह लगा पाली को पका해요 वो ये कह रहे हैं कि मुह में जो लार बनती है ना ये शरीर की सबसे अच्छी आउशरी है और आप ये जादते हैं और महसूस भी करते हैं कि जानवर सब अपनी बढ़ी से बढ़ी चोट को चाट-चाट को ठीक कर लेते हैं क्योंकि उस लाइवाव मेडिसिन है तो मनश्री के इस लाइवाव मेडिसिन है और बाद महत्त का ये कथन हैं बहुत गहरी बात उनने कही है कि पूरे ब्रह्मांड में यही ये लार है जो वात, पित, और कफ तीनों को संतुर्ण रखती है तीनों को एक साथ संतुर्ण रखने की पातत इस लार में और वो ये कहते हैं कि ये लार अगर शरीर में ज्यादा मात्रा में अंदर जाए तो वात, पित, कफ तीनों का संतुर्ण रहेगा और वात, पित, कफ के असंतुर्ण से रोग आता है अगर ये तीनों संतुर्ण है तो रोकियों आएगा आपको, ये रोगी होते हैं, तो गुड़ गुड़ बरके पानी करें, ये दूसरा विया, कर सकते हैं, कोई भुष्टेल है, बस आदत गड़ेंगे, तीसरा विया, तीसरा वियां वो कहते हैं, कि भारत में जहां आप रहते हैं, प्रकर्ति और वातावर मैंने आप से खा संसितोष्न है, तो पानी का तात्मान भी वैसा ही होना चाहिए, माने, आप ठंडा पानी नहीं पी सकते, माने, फ्रिज में रखा हुआ पानी आप नहीं पी सकते, बरफ में डाला हुआ पानी आप नहीं पी सकते, ये आपके लिए बर्जित है, तो आज से तो थेंडा पानी पुना बन करने, फृरिज़ का पानी बन करने, बरफ दादा बन करने, और नहीं करेंगे तो क्या होगा, यह भी उन्हों करने, वो यह कहते हैं कि अगर समसीतो शुन चेत्र में रहने वाले लोग थेंडा पानी पिएगे तो क्या होगा, तो वो यह कहते हैं कि उनको सबसे खराब एक रोग होगा, मल बद्दता, मल बद्दता ने अस्टिपेशन, कबजियत, और मैंने ये बहुत अच्छे से अपनी आपनों से देखा है, रोज में देखता मुस्पाश्च, जो लोग ठंटा पानी पीते हैं, तो चिल्ड वाटन, फ्रिज में रखा, उनकर से बरफ डाले के पीते हैं, वो सबेरे जब संदाव घड में जाते हैं, तो एक एक गई दे तक बाहर में आए, उनको कुझो क्या करते हो एक गई दे, तो के जिए नियूस्पेटे, मेहीन परते हैं, क्यों परते हो, कोई साफ नहीं होता, इसलिए परते हैं, प्रतिक फिर ठाखार के एक बार आजा आजा वो नहीं आजा तो भागभट रिशी बहुत इस्वश्ट कहते हैं कि समसीतोश्र छेत्र के लोग फ्रिज का पानी पिये बरफ नाला हुआ पानी पिये तो मन बद्धता होगी मन बद्धता होने से 130 रो पाएंगे और जिक नी भर आप उभी व्रोगों से लड़ते हुए मज़ए इसलिए पानी ठंडा बद्धता होगी तो फिर आप बोलेंगे जी कैसा पानी पिये जितना टेंप्रेचर है कैसा पानी पिये आपका टेंप्रेचर सामनी रूप से 30-30 दिगरी सेंटिग्रेट है माने इश को सरल भाषा में कहें हलका गर्म पानी पिये गुम्पुना पानी पिये पोसा पानी पिये यह है कि जब बहुत गर्मी है तापमान 40 दिगरी के लिए उपर निखल रहा है तो आप मत्की का पानी पिह सकते कि ये तो तीन म्हिनीं ही होगा मैं जून बहुत अधिक होगा तो ऐसरे zor eximวesta को मतीग कपनी हीजहे बातरी डिनों में कोसा पाभड़ पानी फोनका गर्म पानी इंफुना पाणी हीजुए कि मैंक मता सं उस्कारओ नहीं रलम्लिय की सिर्ट में चोर्ड़ नहीं। इसको सीषः क्यों बनाएं एन्ट से क्यों बनाया है, हिनुस्तानी पड़़्तीक विया हिनी प Danielle कि Healthy W बनाना कोई होशेयारी की बात नहीं है, मन्नूरी करते हों। और बात पर दिशी में बहुत सुन्दर एक बात के लिखा यसको आप विमेशा याद रखिए। वो कह रहे हैं कि स्वस्थ कौन है। तो ऐसे थो वो कहते हैं जो स्वामे इस्थित है वो स्वस्थ है। लेकिन ये तो वो कहते हैं, एक ऐसी परिभाशा है, जो बहुत लोगों के समझ में नहीं आई थी, स्वामे इसके थोना, एक सरल परिभाशा उन्हों ने दिये, वो संस्कृत में लिखा है, मैं हिंदी करके बोलता हूं, वो ये कहते हैं, कि जिस वियत में इंको, संदास घर मे टॉइलेट में जितना कम समय लगता है, वो उतने ही जादा स्वास्त है, इसको समझे आप, टॉइलेट रूम में, संदास घर में, जितना कम समय जिसको लगेगा, वो उतने ही जादा स्वास्त है, कोई 10 मिनिट में बाहर आजाता है, कोई 15 मिनिट में आए तो 10 मिनिट वाल से जादा स्वस्ते और कोई भुस्ते ही बाहर आ जाए तो वो सबसे बहुत है ये बार आप कभी भूलना ने इसको आप बुलकुल दिमाज में कहीं फिक्स कर दो अपने ब्रेंट के कमपुपर में डाल दो कि टॉइलेट रूम में जिसको जितना कम समय लगता है वो जिन्दि करते रहो कि आपका टॉइलेट रूम का समय कम होता चला जाए तो ये तभी संबल है जब पानी आप गुर्भूना पियें खोसा पियें गुर्भूर करें बोलन के बाद ना पूंकर एक गंटे बाद पियें ये सब उपाएं जो आपको अंत में लेकर जाएंगे कि टॉइल तो शुर्चेश्र में रहने वाले लोगों को दिन की शुरूवात कैसे करना दिन शुरू हुआ तो वो बहुते पानी से दिन की शुरूवात करते हैं पानी से सुबह उसके ही सबसे पहले चीज़ शरीर में कोई जाए तो पानी ही होना जाए अब हमारी जीवन शरीर ऐसी ह कि उस्ते ही सबसे पहले चाने जाती है। और कई लोग तो ऐसे हैं योटा भर भर के पीते चाने। कॉफी, चाय, कुछ लोगों को भीवी, सिगरेट, कुछ लोगों को तंबापू, ये सबसे पहले अंदर जाती है। अगर कुछ अदर जाना है, तो पानी जाना चाहिए। बानी से दिनकी शुरुवात करें। और इसको उन्होंने दूसरे सुत्र में लिखता है। उशा पानी करिए। सुबह उचते ही पानी पीजिए। अगर सिमा कुछ पानी आप नहीं करें। और जोरा तो आपज पानी करें। बाद करें। नहीendisne isso. और रात्री का अंग दूद से करें माले रात में अब कुछ खाना नहीं है आखरी चीज जो आप खा रहे हैं तो वो दूद ही होनी चुँए और सुगह जो सबसे पहली चीज आप पी रहे हैं वो पानी ही होना चाहिए तो रात को सोते समें दूद सुगह जोस्ते समें पानी ये है नीम चौटा और वो ये कहते हैं आगे दूद पीने के साथ वो ये कहते हैं कि दूद अपने आपने इतना स्वादिश्ट है कि उसमें कभी भी मीठी चीज मिला के पीने की ज़रुरत रहे पने शक्तर मत मिलाए बूर मत मिलाए खान मत मिलाए बूरा मत मिलाए इसा है वैसा भी पीटे जाए लेकिन उन्हों ने इस बात कर बहुत जोर दिया है कि दूद पीना है तो गाय का ही गव गव शर्पता इस्तेमाल किया भैस के दूद के लिए नहीं कहा और यह हमें दिखाई दे रहा है जब से इस देश में भैस का गूप पीना शुरूर किया है लोग भैस जैसे ही गो रहा है आप देखो भैस कैसी है सड़क पर खड़ी हो जाए सामने से ठ्रक आए पीछे से बस आए कितना भी हौप बजाए बैस पठी वहीं खड़ी है अकल नहीं हगे कैसे बैस की चड़ में घुच जाए है और घुच गई तो बाहर नहीं है मारों के जंटा फिर्टी नहीं है और बैस का बच्चा जो बैस का गुच पीता है आप जानते जनम लेकर ही गिर जाता है खड़ा नहीं रह सकता और चार पांच दिन तो हिलता भी नहीं है इतना आज़ी है भी पड़ा रहता उखा के दूसरी जगे रखना पर और गाहे का बच्चा बैस गाहे का गुच पीता है जनम लेके आजे गेंटे में तो अपने आप खड़ा हो जाता है और अगले आजे गेंटे में तो जनमीक शुख कर देता है खुटना शुख सर देता है और दो गेंटे के बाद तो आप पपड़ नहीं सकते है इतना दौँ जाता है क्यों गाहे का बच्च पीता है तो गाहे के गूद में चुस्ती फुर्ती है भगवार क्रश्ण ने कभी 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 भगवार क्रश् क्योंकि बोजान के बहस कैसे है, राम जी ने कभी बहस ने रखती है, दत्त वहवान के पास कभी बहस नहीं के, शंतर वहवान ने कभी बहस ने पाली है, बहस सिर्फ यम्राज ने पाली है, हाँ, तो जाना है अगर यम्राज के पास, तो फूब बहस का रूपती हो, मुझे को और ये बात को विज्ञान के आधार से बता देता हूं सारी दुनिया के बैक्यानिक ये मानते हैं और रिसर्च की हो गए है कि भैस का गूठ पी ओ तो शरीम में कॉलिस्ट्रॉम जाड़ा बनेदा और ये कॉलिस्ट्रॉम ही है को हिदे घात लाता है और हिदे घात आएगा तो ये घात को पास जाने ही पुरेगा तो भैस का दूठ पीने के लिए में लोला बागवट दिशी ने कहा है गाय का दूठ पीना है तो गाय खाई पीना है कई और मुझे ऐसे बिले इसलिए मैंने लिए एक्स्पेनेशन दिया तो गाय का दूठ पीजिए रात को सोते समय जबी आपका सोने का समय है और आप में से कोई रोग ऐसे है जो रातरी भोजन नहीं करते है तो जब भोजन का आखरी चरण है तभी दूठ पीने लिए उसके बाद कुछ पीने नहीं है जाने पीन करते हैं तो चार शुत्र हो गएो है। पहला सुथ करता ओँथ। भोजन के तुरंगाद पानी नहीं पिना। कम से कम एक गण्ते बाद बाद पिना। दूस्रा सुथ here है भोजन के चबाद के खाना इत्ना चबाना की पानी की जरूफ़त नहीं करें। पानि पनिना है। पांचा सूरा है दिल की फूरातों पानी से पाउन्षा पानी कर ला है?" कितना अब आपके मन में पुरफिन आएगा जी कितना तो चरख दूशी सौज़ा बांगर्ट ने कहा है कि आपके वजन के हिसाब से पानी की मात्रा प्यकरिए वजन कितना है उसके हिसाब से पानी की मात्रा प्यकरिए अलग-अलग वक्ति के लिए अलग-अलग पानी की मात् किसी का 60 kg है तो कम से कम 4 लिकर पाए। 50 kg है, कम से कम 3 लिकर पाए। सुबह नहीं, पूरे दिन में। मैं जो बात कर रहा हूं कितना पाई पिना तो पूरे दिन में। सुमझता तो भी नहीं पाई हैं, चार लीटर पानी पक्का करनी जे एक दिन में, साथ किलो बजन हैं तो चार लीटर पानी पक्का करनी जे, पचास किलो बजन हैं तो तीन लीटर पानी पक्का करनी जे, तीन लीटर से नीचे वो बोलते हैं कि किसी को नहीं किना, क्योंकि वह गुलते हैं कि 50 kg से अगर कम बजन हैं तो वह मिमार हैं वह गोनते हैं अस्वास्त है उसको बजन बढ़ाने का कोई न कोई उपाई करना हुझे तो त्जीस प्रेज कार पांच नीवर की टेटेगरी हैं अगर कोई बया 18 kg बजन है तो पानी बढ़ जाएगा आब इसमें से सुबह इतना पीना ये बात वह में कैल्कुलेशन करके बताई है कि जो पुण पानी आख पी रहे हैं उसका वंधर्ध सबीरें भी गाना के सुबह का प्रहर वो भोलते हैं कि सुवह का सुबह कई प्रह़र सुरु हो जाता है चार बजे से लेके क्ला मीटर रिखigmat किने वाले हैं ie मैं युद्ध इंधा सुनिय दॉप Chan August नीयुकी पीनेमने हैं युग कि अदेशी मैं पीते जाएंगे तो समय पकी बीचर पिनेगे तो पेट पूल जाएगा, तो धीरे धीरे पीजा, सिपशिप तर कीजा, और उनका ये एक छोटा सा सूप कि मैंने बहुत लोगों को अजमाया, ऐसे अभी-अभी मैंने थोरे दिन पहले देख्टी पर अजमाया, एक मेरा अपना ही दोस्त है, वो अमेरिका चला गया था, आपस आजया, क्योंकि उसको नौकरी से निका लिए, अब दूसरी किसी पंपनी में नौकरी नहीं मिली, तो अमेरिका में अगर नौकरी ना मुझे तो रहना बड़ा मुश्किल है, तो गोला पस आजया, अभी बैंक बाद में रहता है, तो यहाँ अने के बाद उसने पास को कुछ नया राफ्ता नहीं है, बाद मंट रेशी के कुछ सूत्र है अगर कर सकते तो पालं कर लो, क्या सूत्र मैंने का बोजन के एक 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 मेंते बाद पानी कियो, पानी हमेशा भूब भर भर के पियो, हलिका दूम बना पानी कियो, कभी भी सुबह उठो तो सबसे करने पानी कियो, ये कुछ सूत्र है, चाहू जो पालं कर लो, उसमें कर लिया हूँ, आज उसको एक साल और साथ मीनों हो गए, एक साल और साथ मीनों में उसका बजन अब बात्र सप्तर किलो है, एक सो सप्तर किलो से सप्तर किलो है, सिर्फ ये सूत्र का पालं करना से, और म वजे की बात ये है, वो खुद कहता है कि मेरे शरिज में कोई कंजोरी नहीं है, फ्रेशनेस है करने से, शिप करके पानी की में लगा पानी, बोजल के गोई बेंटे के बाद हल्का गुपना पानी, सुगा उफ्तेई पानी, बजल अपनी आप उसका कम होगा, तो मैंने एक व गया है, और वो फोहते हैं कि पानी जो है, जब शरी में सीमेट्री आजाती है, समानुपाडा आ जाता है, तो उसके बाद बजल करना कम बनी कर देए, अब समानुपाड क्त आ गया, उंचाई के हिसाब सो बजल आ गया, जितए उसकी उतना बजल होना चाहिए, आप उसके कितना भी ये करता रहें अब इसके नीचे वजन नहीं जाए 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 जितने अच्छी चीज़ है आप से जोगे हम ठिक्नी दवाई खाते हैं वजन कम करने के लिए कई बार वजन कम हो भी जाता है फिर दुबारों बढ़ जाता है बहुत लोगों को मैंने देखा है दवाई खाके वजन कम किया वजन फिर पहले से जादा बढ़ गया उपवास करके वजन कम हुआ कई बार उससे जादा हो जया लेकिन ये चरण विश्वादी बार मट्र का सूत्र इतना अब गुद्ध है कि जितना चाहिए वही पर लाके श सेकंडरी है यो प्राणायां कर सकते हैं नहीं कर सकते सेकंडरी है आप कहीं जा सकते हैं घुनने तहने सेकंडरी है प्राइमरी ये है चार सूत्र बोजन के देर गंदे बाद पानी प्यों पानी बेर के प्यों हलका गुन ना पानी प्यों सुबह के शुरू आप पानी से कर और आप शुरू कर दो कल से, आप में से जिसकों भी लगता है कि मेरा बज़न ज्यादा है, चार मिनी के बाद मुझे एक छोटा सा फोन कॉल लगना, नहीं तो पचास पैसे का ये पोस्ट काट लिखना, मैंने सेकों लोगों को बताया है, एक भी लेक्टी ऐसा नहीं है, जिसमें फोन पर बुला हो राजी, बाई मुझे कोई फाइदा नहीं हुआ, ऐसा आज तक एक भी आग्टी में बोला है, ये हमारे खान पान में स्वास्त घुसा हुआ है, कैसे ये कुछ हो रहा है, इसके रहने वाले दोग है, उनको भुजर अगर करना है, तो कभी भी खड़े होके नहीं करना है, इस्टैंडिंग पोजीशन में खाना नहीं खाना है, मानि बुफेर सिस्टम, वो आपके लिए नहीं है, वो बफैलो के लिए, बुफेर सिस्टम, बफैलो सिस्टम, आपके लिए पनुष्य के लिए नहीं। बात पर बहुत जोड़ देते हैं कि सम्सीतोष्ण चेत्र पर रहने वाले मोगों को खाना हमेशा बैठ के ही खाना चाहिए। तो आप बोलेगे कि आम डाहिएं पे वुरुत बाइब के नहीं। जैसे आप अभी बैठे हैं। अब हाशन है। योगती भाषा में उसको सुख आसन कहते हैं। इसके बाद अगर कोई दूसरा आसन है खाना खाने के लिए तो बाद हटने बोदा है दोनों पेरों को बैठ जाने घुटनी मोड़ता है जैसे गाय का दूप निकालते हैं उस पोजिशन में बैठ के दूसरी पद्धिती है सबसे अच्छी ये है जिसमें आप अभी बैठे हो दूसरी पद्धिती है जैसे गाय का दूप निकालते समय हम बैठते हैं जमीर कोई काम करते समय हम उटनों के बन बैठते हैं वो पद्धिती है इन दोनों में से आपको जो अंकूल पड़े है आप को में ये पद्धिती शाहिए ज्यादा अंकूल है जिसके आप अभी कर दो आप केंगे कि खरीब लिया है कबाड़ी को बेच बहुत सारे कबाड़ खरीब लेते हैं बेच देगा यह अच्छा है उसका चरह करशी ने बुकस और बापटर में बोला है कि जो लोग धंड़ी एरिया में रहते हैं बहुत सर्दी वहां जमीन पर ना बैठें खाना काते समय तो चलेगा मनें द्रभुकश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश् बहुत सुंदर है लिए जैसे खाना कभी खड़े होके नहीं खा सकते बाग्वर्दुशी बोलते हैं पानी भी कभी खड़े होके नहीं पीए पानी बैठते ही नहीं खड़े होके नहीं और वो बोलते हैं कि कभी कोई इमर्जेंसी है मजबूरी है तो पानी को पीते समय आप स्वरवार्ड बैड़े आगे जुक जाए कमर से बुट्टों से नहीं कमर से जुकिए आगे फिर पानी पीदे जैसे हम प्यावर्ण पर पानी किते हैं तो पोलते हैं यह second best position है पानी प्याहु मैं आगे जुक कर पानी पानी प्याँ इसके आगे पाया है इसका विद्ने और ऑु पानी आपने पिलिया, तरीके मैंने बता दीये कितना पिलिया, कैसे पिलिया युदी आगया, अभी उसके आगे का नियम वो 이 कहते है ख twenties जो खाते हैं संसीतोष के चेक्तर में भारत और भारत के कई इलाखे वो यह जहते हैं कि दुपहर का खाना कभी भी खाएं तो उसके 20 मिनट खाने के तुरण बाद 20 मिनट विश्राम लेना बहुत जोरी है दमतरी वालों को तो बहुत आवश्चक है और रायपुर वालों को भी आवश्चक है भारत के 680 जिले धमतरी ही कैसे हैं सबको दुपहर के खानी के बाद 20 मिनट विश्राम की बहुत आवश्चक है और वो 20 मिनट विश्राम की बाद कहते हैं तो कहते हैं वामकुक्षी वामकुक्षी का मतलब यह जो बाया हाथ है न ल इस 20 मिनट में नीट आ जाए तो कहते ले लीजे उसको रोकिये मत लेकिन कोशिश करिये कि वो 20 मिनट के आगे न आ जाये हैं और यह बहुत इस पर तुनने ने कहा है 20 मिनट नीट ले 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 बहुत अच्छा है अगर 1 गंटे हो गई है नीट 2 गंटे हो गई तो मोटा पा और ना शुरू हो जाएगा लेकिन अगर हम इसको उल्टा पूछें कि दुपहर को खाने के बाद विश्राम ले ही ले तो चरप रिश्टी में 63 डिसीज की लिस्क बनाई है यह रोग आ जाएंगे इसलिए दुपहर को खाने के बाद 20 मिनट विश्राम जरूर दीजे इस्त्री हो या फुरुष उन्होंने बोला है कि उम्र थोड़ी आगे है अगर साट साल है तो आप 1 गंटे तो विश्राम दे सकते हैं दुपहर को अगर साप से चाजी के बीच की उमर है तो 20 मिनट का विश्राम सपिशेंट है चाजीज के कौन है तो भी 20 मिनट का यह उन्होग हैं जादा देर नहीं सोना है सोना है 20 मिनट अज़ो는 कहों को यह राद्त की तीन घंटे की मीत से बराबर कर लेता है ये एक समय है, इतना अच्छा होता है, तो हमारे देश में कई जगे मैंने देखा है, एक नियम जैसा है, दुखहर को कोई भी दुकान दार दुकान नहीं खोलते हैं, इस देश के हैसे सैपरोगाओं मैंने देखे, वो शायद बाद बच्टे के पक्ते चेले, खाना खाके वि दुखहर को दुकान पर नहीं लिखेगा, दुकान बंदी रहे लिए, खाना खाके घर में आरामी करेगा, करोणों का बिजिस चोर देगा, वो कहता है परवा नहीं आपके, शरी ठीक रहते हैं, और भहुत स्वस्त हैं, ऐसे बहुत साले हैं, तो आप भी कल से ज्ञान बख विश्रांती नहीं चाहिए, दो घंदे तक स्वाध्याय करिए, भज़त करिए, जीवतन करिए, संबाद करिए, टहलने चले जाएं, वो कहते हैं, हदार कदम अगर आप पैदल चलने तो बहुत भी अच्छा है, विश्रांती वो घंदे बादी हो, कम से कम, अधिक से अभी तिन गहटे वाद, समसी तोष्ण चेत्र के लोगों पर, तो आप दुपहर को खाना खाएं, तो बीस मिनट विश्रांती लें, शाम को खाना खाएं, तो तुरंट सोने ना जाएं, दो घंदे तक कुछ दूसरे काम करें, अब आगे करने हों हैं, सोने में वारे में वो ये क सिर्ख हमेशा पूर्व दिशा में रहे तो अच्छा पूर्व के बाद दूसरी जो दिशा है सोने की वो दक्षन है या तो पूर्व में सिर्ख करिए नहीं तो दक्षन में करिए उत्तर और पश्चिन दोलों को उन्हों में क्रॉस कर दिया और उन्हों में एक्स्वेनेशन दिया है उत्तर की दिशा में सिल करके सुने से म्रत्यू जल्दी आई थी और वो कहते हैं कि उत्तर की दिशा म्रत्यू की दिशा है बच्पन से मैं देखता आ रहा हूं हम मेरे समझ में आया कि किसी की भी म्रत्यू हमारे घर में हुई तुरंत हम उसका सिर उत्तर कर देते हैं ह हमारे घर में ढहिंता, फिर मैंने दिखा वह सही कहने में यहीं हो रा को जिसकी भी घर ड़े विहांönोंगता जिसकी भी इतना हुँ में जाता है!. आफ़ातामी अटाता क्योश्ति में ऊक्षि ए तो ने क्काता हैसा हुझthat हो या तो पूर्द में करिए या दक्षिन में तो आज से ही आप अपने बैड का पूजिशन बदर बोगें आपके बैड का पूजिशन राई दरीश और साथ और तिर आगे वो बोलते हैं कि सोते समय कोशिश ये करिए कि आपकी चंद्र नाड़ी सक्रियों हो चंद्र और सूरे नाड़ी माने राइट नास्टल तो राइट नास्टल कम चले लेफ्ट जादा चले सोते समय इसकी कोशिश करिए तो बारवट तो बोलते हैं कि नीद बहुत सुखी आई दी मने दीर रमीद आई थी अच्छी नीद आई थी तो आप इसके लिए क्या करें सोते सम राइन आग से सास भरिये, बाहीन आग से सास को छोड़िये और सोचे प्रयास को वह करते कि थोड़े दिन आप प्रयास करिए थोड़े दिन के बाद को अटोमेटिक हो जाए खुछ करमे नियुकुडेगा तो ये छोटे-्छोटे मैं आपको बारा नियं मता ड़िय आगे बताओं या बंद। मैंने बारे बता दिये ऐसे दो बजार हैं आपकी कितने करद सीचेश हैं। मैं अभी बोलता हूं यहां पर स्टॉप में कर देतों। क्योंकि यह नियों अगर आप शुरू करते हैं तो मुझे आगे के बतादिना मजा रहे। क्योंकि आगे के नियों इसके थोड़े कटिन हैं। यह थोड़े सरण हैं। आसान हैं। इसलिए मैंने पहले बताएं। आप इतना शुरू कर दो तीन-चार महिने के बाद मुझे डॉक्टर साथ फोन कर देए। कि बराबर लोग कर रहे हैं। तो फिर मैं आ जाओंगा उसके आगे के कुछ पचास और नियम बताने के लिए। फिर आप इनको शुरू कर दो फिर तीन-चार महिने बाद आ जाओंगा सो नियम और बता जाओंगा। मुझे छुपा के रखने में कोई इंट्रस नहीं है। लेकिन आप करें हैं। नहीं करते तो इसको लिखने में भी कोई मजा है। आप इसको कल से ही शुरू करें। और मेरा दिवेदन्या की घर के छोटे बच्चों को बच्पन से ये संस्कार के रूप में डाल दें। तो उनकी जिंद्री तो सुखी हो जाओ पन से पर। एक और मुझे मुझे याद आ रहा है। और जरूरी मानतम इसलिए बता देगा। बादमेट रिशी बोलते हैं कि भोजन को अगर सूरी का प्रकाश और पवन का इस्वर्ष नहीं हुआ इसको भ्यान से सुनिया। तो उसको कभी भी नहीं खाना उजह है। बादमें सोचता रहा, इसका मतलब क्या इसका मतलब ये है रैफ्रिजरेटर का खाना कभी नहीं खाना, क्योंकि रैफ्रिजरेटर ये ऐइसी मशीन है जिसको ना टोस्तुणी का प्रकाश आता हैना पवनका इस्वरष भान और दो है। करके लिए तोड़ी है तो कवारी की एगर पहुत सारा कवार्ण एकठा कर रखा है आपने आप हिसाब कभी लगाओ मैंने एक दिन मुंबज में मुंबज में आपो से अगर कोई गया हो ने परियल सुझ बहुत महिना यह आपको अजकर महां एक इस पर फिट जलिन की कीमत ने एक बार ऐसे ही एक वेप्टी के घर में रुका हुआ था मैंके इसी रोड पर सत्रे हजार उपए एक स्क्राइर फिट तो कहले लिए राजी यह आप बोलते रहते हो कि पगार कबार मेरा इतना सुन्दर डाइनी टेबुल है इसको पगार बोलते कि मैंने का जरा हिसाब निका हुआ है सत्रे हजार रुपए स्क्राइर फिट का एरिया है यह मैंतने इसी रोड कितना एरिया आपने ब्लॉक किया हुआ है अपने जरा सोचे और रोज का तो तुर्त उसके दिमांग में आगे मैंने का कि मिताल दो तो बढ़िया अपनी था ऐसे समझ गया और मैंने समझा है कि यह कुझे स्वर्फिट एरिया घेर के रखा हुआ है गाइनी पेडल यह कितना मेहना पढ़ रहा है आपको तो तुर्त उनिया है तो भर में बहुत सारा कवार है जो एरिया घेर के रखा हुआ है इसको निकाम हम भर बनाते हैं इस पेस के लिए और बंद्य तयार तो इस पेस कवर चलना शूं कर देजा है तो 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 इस पेस के लिए बनाता गर के बनाता तो इसको नहीं बनाता फिर दर्म जगर नहीं बचती तो चुटिया मनाने बोतल में चले जाते हैं दो कि वहां इसको नोगना उत इसको आ आसकते अब फाइल स्कार होटल चाहिए छुटी नितानी के तो घर के ये जो कवार है फ्रीज है नाइन के गुल है इसको कम कर दो तो जाना अच्छा है वो बोलते हैं बहुत बहरी बाग वट्ट रिशी कि जो जेती इसका भ्यान रखे सूर्य प्रकाश और कवन इसमर्श हु आप नहीं है वो बहुत सुखी है निरोपन तो ये कुछ सूत्र मैंने बताएं ये सूत्र का आप पालंग करिए आज से ही करें और चलते चलते दो तीन छोटे सूत्र और बता देगा कि हमारा घर का सबसे महतुकून इस्थान है बाग्वट रुशी की कहने पर मेरे कहने कर रसोई है किछिं क्यूंध कि वो ये कहते हैं कि अगर आप इन सूत्रों का पालंग करते हुए मिरोगी नहीं हो सकते तो फिर आपको किछिं की मदद लगेगी पीरोगी उष्लिए वैसे तो आपके बारे तेरे सुन्पर का पालन करेंगे रोज आपके खतम हो जाएंगे नहीं हुए तो रसोई की मदद लगेंगी तो रसोई में क्या है? तो वो कहते है रसोई में जो भी कुछ है वो सब आउशनी है मेडिसिन जैसे धनिया है जैसे नमक है तो वो यह कहते हैं कि इस ग्यान को लेनी के लिए चरक के लेके उवे इस सूत्र पढ़ो तो चरक सूत्र हैं कुछ छोटे छोटे दो चार बता देता हूं जो आपके रोज जीवन में काम आते हैं कि अपने रसोल में 108 दवाएं हैं ये बाद चरक रिशी ने कहा हैं मैंने नूगा फिर एक दिन मैंने मेरी वसोल में हिसाब लगाना शोट जिया तो सच्च में 108 दवाएं हैं साधरन से साधरन वसोल में 108 दवाएं हैं और उसे गंभी लोग भी ठीक हो जाते हैं साधरन लोग तो ठीक होते हैं गंबी लोग में चीते हैं जैसे चरक की अमसार अपने अपने रसोई में तो सबसे अच्छी दवा है उसका नाम है दाल चीन सबसे अच्छी वैसे तो वो कहते हैं सब दवाएं अच्छी है कोई खराब नहीं है लेकिन अगर कंपरीजन करेंगे तो सबसे अच्छी दालची में और चरक विशी के अबसार दालची में अकेले अलतानीस रोगों में काम आती है अकेले दालची में अलतानीस रोगों में काम आती है आप गिलेंगे जी क्या-क्या रोग में काम आती है पित के सारे के सारे रोग पित का रोग समस्ते पेल में ज सभी लोगों में दालचीनी अजबुत है कैसे लेना तो वो बोलते हैं कि पाउडर बना लो उसका पाउडर बना के लेने का है और वो बोलते हैं कि दालचीनी अकेले कभी भी नहीं खाना नहीं तो शरीर को इसकी आदद पढ़ जाते हैं अकेले कभी भी नहीं है ऐसे जैसे दाइचीली का पाउड़ा गनाया और हमने लेना शुरू कर दिया पाने के साथ तो वो बोलते हैं कि इसकी आदत पढ़ जाए भी फिर शरी रोज मांगेडा दाइचीली दाइचीली तो वो कहते हैं कि ओशगी है शरहाग नहीं व्यसंग नहीं तो इसकी आदत ना पढ़े कभी भी शरी पो जितनी जरूरत है उतना उप्लूग मिलाए तो वो बोलते हैं थोड़ा गुर मिलाना गुरू जो जो गुर मिलाना चाहें वो गुर मिलाना और जो गुर नहीं मिला सकते हैं वो शहद मिलाना आप में जो जहन होंगो तो शहद उप्लूग नहीं कर सकते हैं इसलिए मैंने गुर बोला और जो जहन नहीं है वो शहद उप्लूग कर सकते हैं तो उपको शहद मिलाना नहीं तो बुर आधा कितनी तो बोलते हैं समत बरावर किष्च अ चबकाँ दाजरा ऊब्डर तो एक चंबकाँ जिलकाँ है और उसके साथ ऊसको निजे समय क्या है करूटे हैं कि अगर एक आप दिस्ट कि तक्रीम आपको साथ तो रात का समय अचल और बात और कफ की प्रकर्टी है तो सुबह का समय अची देख लिएजिए आप किस प्रकर्टी के उसके इसाब से देख लिए तो ये एक दवा है दान चीरी बुड़ के साथ इससे 48 रोग चीप हो जाएंगे क्या गढ़ी हो जाएंगे पेट के सब रोग फ्रीक होंगे खाली पेट लेंगे सुबह बात और कफ वाले खाली खाली पेट कभी भी मिलेंगे वो राट कोई देख आपके अगों घुत्मों का गर्द है जिसको संभी बात कहते हैं अर्थ्राइटिस हो इसके दो हिससे रुमे ने हमेरा आशान्थी रहते है चुर चुर होती हैं ये एक मैधि का तानाไ TV को मैं का मार ऑगांत है tror्ष कंउपज दाना दोई प्रकर्थी के लोगों के लिए हो घ्यान से सुझनें जिनको बात और कफ प्रकरती है, वही मैती दाना ले सकते हैं, जिनको पित प्रकरती है, गलती से भी नहीं लेगा, नहीं तो तकीफ बढ़ जाएगी, बाले आपको पेट में जलन होती है, जैस बनती है, खटी डगारे आती है, तो कभी भी मैती दाना नहीं खाना, नहीं दोल सबसे अच्छे परिणाम है डाइबिटीज है अगर किसी को भी डाइबिटीज है आप इसको मैत्री दाना देना शुरू कर दो ती चार मेने के बाद इंसुलीन की ज़रूर्यक नहीं पड़ दूसरे सबसे अच्छे रिजन्ट है इसके कंले का दर्ब, कमर का दर्ब, गुपन का दर्ब, पाउं का दर्ब, धर्थी, दर्ब, उसमें बहुत इच्छे परिणा है तीसरा, भूख नहीं लगना, पेट साफ नहीं होना, उसमें भी बहुत अच्छे परिणा है और मैंने माताओं बहनों पर इसके बहुत परिक्शन किये हैं कि हमारे गर्भाशे की जितनी बीमारियां हैं, उसमें सबसे अच्छे परिणाओं इसी के हम मैंती दाने हैं, जैसे हमारा मैंजी साइकल है, उससे जोड़ी हुई जितनी बीमारिया है, समय से नहीं आता, आता है तो देल तक चलता है, रख्ट तबाह जादा होता है, या बिल्कुल नहीं होता है, पेट म मैंती दाने कैसे लेना रात को गर्म पानी में डालना, सुबह उखकर पानी पीना, पीचे से दाना चबा के खाना, मैंने एक और रोग में इसको अभी देखा करयों करके, यूट्रस डिस्प्रेस नहीं, गरभाशे अपने इस्थान से हड़ गया, ऐसा कई बार होता है, और जिनका सेसेरियन ओपरेशन हो गया, तो गरभाशे हड़ गया, और ज्यादा तर बाक्तर बोलते हैं कि इसको आप काटे मिताले की जरूरत नहीं है, अगर वो बेकार होता तो बढ़वान में दिया चाह, शरीका को यह बेकार में यह काटे मिताले की, उसको ठीक करो, बीमार में जितनी भी माताओं को बच्चे होते थे, तो मेरी दादी मा सब को मेथी के लगडू देके आती थे, अपने घर में बना के कडोसियों को देके आती थे, लो मेथी के लगडू खाओ को, वो मेरे समझने आया, क्योंकि प्रसल होने के तुनिंदार, गर्भाशे को अपने अरगा इसलिए इसरे पर वापस आने में जो समय लगता है, महति दानो लगरी कांगा था है, इसलिए इस देख ने में गाओं गाओं में ये जानकाई ओर Republican बाद में वो कम हो गई जान करें और इसके बाद हम दुखी हो गई यह जान करें फिर वापस लाइए अपनी प्रेवारी मैं की दाने का उत्रों बढ़ाई है बात और पफ वाले तो इसको अमुर्द के समान समझें इससे अच्छी उनको कोई दूसरी दवा दिर नहीं हो सकते बजन बहुत पढ़ गया है मैंकी दाना खाई ये बजन कम कर देगा मात्रा मुना बताया दो चमझ से जाधा नहीं कभी भी एक दिन में दो चमझ से जाधा नहीं सुखा मैंकी दाना दो चमझ एक चमझ भी ले सकते हैं शुरू में क्योंकि तीखा है करगा है खाने में तक के फाइल है तो शुरू में एक ही चमच ले लिए फिर आज़क पढ़ जाए तो परादीजिए दो से उपर मत परे जाए रख्त के जितने भी दूशन हैं उनकी सबसे अच्छी दवा है यह नंकी तरह है यह दर नहीं है फिर मत लिए फिर मैं दूसरी दवा बताओं जिनको ऐ प्रेसिमिधी छोड़कर जो कुछ लिए है उनकी बात हो रहे हैं कफ और पिक उसली बात और कफ अगर रख्त के दूशन है रख्त के कई विमानिया है जैसे रख्त में कोई गंदगी है तो वह आपको चर्व रोपके लुट में दिखरी ले तो अच्छा गोर आ जाएंगे फोड़े होना पूसी होना पूपलस होना वहां से होना वहां से हो गए तो काला काला हो जाना यह सब रख्त की तकलीफ है इसकी सबसे अच्छी दवाह है ड़िक का गार और कई वहलों को समय शुरू होने पर भी मेहिसी शुरू नहीं होता अगरों का उम्र आ गया लेकिन न तीसरी दवा के बारे में वह बोलते हैं बाद में चरखरिशू की अपने रस्यूही में है और बहुत अच्छी है उसका नाम है चूना चूना यह पान में लगा के खाते ना चूना वोी कि ए यह अकेला चूना लगभं 50 बीमारियों के कामा तरा लगभं 50 अजिन को जोने का पानिया देना शुबी कर दो आज दस निन के बाद अदवूर्थ परेडाम बेलेगा किसी को भी जोड़े से चुने का पानी देखे पानी न चुना मिला के देखे नहीं के चुने का पानी दही न मिला के खिलादे लसी न मिला के खिलादे मठे न मिला के खिलादे और सबसे अच्छा है गल्मी के रस्न मिला के खिलादे मैंने ये चूने का परिणाम देखा है है जिसके सभी केसिस में बहुत अच्छे कर दो और लीवर सिरोसिस जैसी गंभीर बीमारी में ये चूना अजबुत का अज़ा कभी भी आप उप्योग करते हैं और ये गंभीर बीमारी जो अक्सर हमें होती है ये जो आपके बुढ़ने दर्व करते हैं चूने का पानी की हो जो माता हुचिंगर पैशालीस वर्ष हो गही है मैंनो प्रॉस्पेरिय शुग हो गया है सब को बोले चूने का पानी की है अलु पुप खिलाते हैं फिलाते हैं के विभी लंगा यहीं भरती चूने का पानी देने लिए को अध्मुत लंगा ही भ़ादी कितने उमर करके 21 और यह क्या क्या काम करेगा मैंने मैं नब बनादे का हूँ कभी भी एक ग्राम से जादा चूना नियों कराब से खराब भीमारी व मैं आपको एक सरव भाशा में समझाता हूँ, पान पर जितना चूना एक बार में लगाके खाते हैं, तो लगबग एक ग्राम होता है, उतना ही खाना एक दिन दिन, फिर दूसरे दिन, फिर किसरे दिन ऐसा ले हूँ, मैंने अभी इसके परिणाप को थे हैं, केटरेक्ट में, अगर किसी को केटरेक्ट है आपका, और वो अपरेशन नहीं कराना चाहता, उसको वो दुच्छी में बपाई दिन, अगर माताओं को और बहनों को ट्यूमर हो गया, ब्रेस्ट ट्यूमर, जो बिनाइन में, मेलिगने बिनाइन होते हैं, 90% चूमर बिनाइन होते हैं, लिगन वो चूमर को बिजों मुखर दा तो इसकी सबसे जाजा ताकत इसी कूने में, अब काम आता है, इसलिए मेले सब को बिंदिया चूना खाईये, तंबा को मत खाई तंबा को छोड़ते चूना कहाई, कोई ऐसे बट्चे बड़े लोग हैं Yakbar होत्ते रहते हैं जाल पड़ जाते हैं सर्दिवों पाँ सदर्भान सदीॉ वहाँ तीन होट्टैश्या पर नहीं के बारगोंनुट नें रैसे हैं चाहिए ने चाहिए तो कि जातीरीक्तृ ट॑ पचास से ज़्यादा बीमारियों में उप्योगे हैं, ऐसी अपने घर में नमक हैं, नमक, बहुत अच्छी दवा है, बानबत रिशे और चरग रिशी दोनों इसकर सहमत हैं, कि हाई ग्रड प्रेशर हो और लोग लग प्रेशर, दोनों में ही नमक में रिसे हैं, अलग अलग जिनको ब्रेशर उचा है, उनको चरग रिशी बोलते हैं, समुध रिस्णान करना, अब आप बुलेगे, धम तरिवे समुध रिकां से आए, तुम्हें बताता हम, पानी जो नहाने के लिए है, उसमें नमक बिला दो, समुध रिस्णान करना, उसमें नमक के पानी से नहाओ सादू मतलबा 15-20 दिन सतत अगर आप में नमत पानी से इस्काम किया सोल के दिन ब्रेट प्रेशर चेक करना मौर्बन मेले और जिनको ब्रेट प्रेशर लो है उनके लिए है कि नमत पानी में मिला के पिऊ लेकिन नमत गौन सा ये वदा नमत नहीं आयो भी नियो ये नमत नहीं है ये नमत नहीं है ये नमत के नाम पर आपको जहर खिलाया जाए आपको मालूम है आयो भी नियो नमत में दो केमिकल है जो बहुत ही खराब है एक का नाम है कोटेशम आयो भेट और दूसरा है ऐल्यूमिनियम सलीक है ये दोनों ही chemical शरी में जाने को नहीं सकता लाखे है। इसलिए दुनिया के सभी देशों में आयोगे उत्त नमक बंद है। भारत को छोग है। परांस में जर्मनी में सुर्जन में स्विजलय में जरिमार्य में और डेल का लेखा है। सभ यगे बंद है। भारत में चाने ओर हमने इसके खिलाफ टेस किया। बंबई–हामिपूर्ट केश arthritis केमाशने रिसे दि ni guest ्ंध और सरकार इस puppy क में डेह रहे हैं। अगर हम हार गए तो सरकार करेंगी और हम जिर्दे तो सरकार को पीछे हटना पढ़ेगा हमने जो केस किया है वो इन देशों के बाद है यू बताया कोड कोड की 20 से जाला देश हैं जहां पर आयोगी युट नमक पर पादंदी है वहां के वज्जानिक जो कह रहे हैं वो हमें सुनना चेह तो कोड के का ठीक है तो वहां की बहुत सारी रिपोर्स हमने कोड में डाई है तो कोड में इसके बे लिया अभी कंपल्चन हड़ गया आयोगी युट नमक आप ना खाएं तो भी चलेगा सादा उमन भी खा सकते हैं विलेशी रज्जानिकों का कहना है कि आयोगी युट नमक से नकुन सकता बहुत जादा बढ़ती है बेगमार देश में तो इतनी बुरी हालत हो गई है बीस साद हमने आयोगी युट नमक खिलाया अपने मेमों को आज वहां बच्चे परदा नहीं होगे तो वहां बन कर दिया हुआ हमने आयोगी युट नमक और वहां एक नहीं स्कीम आई है जादे बच्चे परदा तो इनाम मिलेगा पचास हदा यूरो डॉलर कैश प्राइ अधिवे हमने भी इसी समस्या का समाधान करने के लाग रहे है क्योंकि भारत में जरूरत से जादा जंसी है और ये कव नहीं हो रहे है तो हम आई रधी नियुक नमक खिलाएगे पान साथ साल में नपुन सकता बढ़ जाएगी तो बच्चे होई नहीं तो भारत की समस्या ह हाल हो जाएगी यह भारत सरकार का चिंटन ऐसा सदा सरकार सोच तो आप मत करिंगे इसका मेरी मन्हीपा में जनसंख्या कम करने की कोई जरूरत अपने को नहीं है, अपने कोई जन संख्या कम करने की जरूरत नहीं है, संसादमों का भगवारा ठीक होना चाहिए, इसकी जरूरत है भारतकों। जलसंख्या पूँ बहुत ज्यादा नहीं है पर स्कूर किलो लुटर के हिसाब से अगर आप कैल्कुलेशन करीगे तो सबसे ज्यादा जलसंख्या है जापान की उनको चाहिए कम क्योंकि उनके पास एरिया तो है नहीं बहुत ज्यादा लोग है उसके बाद है हॉलें नीदर जलसंख्या इस देश में ज्यादा नहीं है संसाधन के पास तो इतने हैं कि उनको पता नहीं क्या करें और कुछ के पास कुछ भी नहीं है वो भूखे मर जाए ऐसा देश है भारत यह चीख करने की जहीं तो आप नमक खाओ बिना अयोडीन वाला खाओ बेले वाला नमक खा खाओ क्रिस्टल वाला नमक खाओ वही अच्छा और पानी नहीं मिला के इसनाज करना हो तो वही क्रिस्टल वाला नमक खाओ और एक छोची से आखरी बात कि आपके रस्वाई में कुछ सबजीयां भी हैं जो बहुत अच्छी दमाएं चरक बोलते हैं कि जो सबजियों में बजले का उनफरका जितना अच्छा है वो मेडिसट उतनी अच्छी जैसे लॉकी बूदी में बहुत अच्छी है बहुत अच्छी किसी को माखिक हुट लवी करके बहुत अक्छा दूसरा जो सबसे अच्छा सब्जी है तालग और मेती अद्बुत है एने मिया की किसी को भी तक्मीफ है रक्त अल्पता मेती और तालग भर्पूर उखाई है गाजर भर्पूर उखाई है रस दीजिए अनार का भर्पूर रस दीजिए तो सब्जियां में है और मसाले भी है जो अउशबी है अब इस विशह में अगर आपको और ज़्यादा जानना हो आपको मजा रहा हो और सुनना है तो आपको ज़्यादा बेरना नहीं सुना सकता क्योंकि अब मुझे बूसरे व्याक्षान के लिए जाना है लेकिन एक छोटी किसी व्यवस्ता जरूर में करके लाए इस विशह को हमने कुछ किताबे बने है उस्तक वो यहां को लाई है आप उन्हें ले सकते हैं मैंने जितना बताया उससे दस गुना जादा उन पुस्तकों में है आपके रसोई में जितनी भी आउशनिया हैं उनसे एक सो आठ रोगो की चिकित्सा रसोई हर से दूसरी एक पुस्तक है जो मैं बार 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 बोल रहा हूं ना बादबट्र ने ऐसा कहा बादबट्र ने ऐसा कहा बादबट्र ने ऐसा कहा तो बादबट्र के सुत्रों को सरब भाशा में लिखा है उस पुस्तक का नाम है स्वाब लंगी अहिं साथमक्ष कितश है say एक वी सुली कुछ तक है हमारे घर के नज्दीक में जो कुछ की जड़ी पूटीया है उनसे होने वाली चिकितश है हम संका नाम पैंज गवर्व से खाह गाय और गाय के मज़्दीक में का क्यां शर송 है और एक है सौंदरी चिकित्सा, बने इसकिन के जितने भी डिसीज है, वो कैसे छीख हो सकते हैं, वो है सौंदरी चिकित्सा। फिर एक है स्वदेशी चिकित्सा, ऐसी ठुट्टों की 5-6 किताबे हैं, उनमें यह जानकारी है को मैं दे रहाता है, और ज्यादा भी है, आप ले सकते हैं, और इसी विश्यों पर सीडी बनाई है, चानीज भैंके के, वो आप ले सकते हैं, बार-बार सुन सकते हैं, दूसरो मैं आप ले सकते हैं, और मुझे पूश हो, मने सिदी की कॉपी बना बना के आप देगो, मुष्टफों की कॉपी बना बना के देगो, तो यह बात भरदर अकर पहुच जाए, तो हमारे खान पान ऑर हमारे रीत मे बाहर में ही स्वास्त और चिकित्सा जो जाए, तो लापो करोनों रुपय का खर्च ब़ल जाएं, और आप शुखी हो जाएं, धेश शुखी हो जाएं, ये देश में ढहन को रास्ती हैं सर्मेह भवन्तinação सुखनें", सर्मेह संध्निरामや मां सर्मेह भघ्राभ्वंत robi, मांकश्डल पत्तांग i Ф rollsi अगर सब निरोगी होने पे यह कुछ रास्ते में बताए आप नवड़ी भ्यान और शांती से सुने में आवारी हैं आपके पास में अभी महां बैखा हूं कोई प्रश्न हो जरूर पूचिये कोई शंका आई हो जरूर पूचिये समाधान करना है तो भी जरूर पूचिये तन मैंने कोई इप्रेश्न करना है चाहे है तो इप्रेश्न पूच सकते हैं इसा बोलते हैं और उन्होंने कई मरीदों पर उसके परिक्ष्ण किये हैं वे इस सौथ कैंसर पर उसके पूचिये उसके कुछ रिजर्ड वो बोलते हैं कि आई ही मैंने अभी वो देखे हैं अगर मैं देखू तो उसके बारे में कह सकता है लेकिन मेरी क्यान कारे मैं कुछ वैद्धे ऐसे हैं इस देश्न के जो कैंसर की आई एक शिकित्सा करते हैं और उनकी शिकित्सा में मैंने लोगों को कि ऍवे देश में हुआ जाते हैं में अभी हाल में दो चैनल au दिखाया इसा होगा है कि गांदी जी को गाली दो तो प्रचार नहीं प्रक्रम के दो तो तीवी चैनल वाले और उनका बोलने वाले गानदी जी के बारे में कुछ भी उली जलूल बढ़ेते हैं और प्रचार का जलिया वो बन जाए उसमें बिल्कुल की सच्चा जिया है इसलिए कि मैं गानदी जी के आश्रम में यहाँ हूँ अभी में रहता हूँ गानदी जी से संबन्दे जितने भी दस्ता में वो सब आश्रम में है मैंने बार-बार उनको पढ़ा है देखा है और टीटी चैनल वांपर जो कहा लिया उसमें कोई गर्ण चमार्कों की सच्चा जिया है इसलिए गानदी जी के बारे में कई बार कुछ बाते आएं तो आप आसानी से कुछ निकार नब करें अभी हाल में इस बहुत खराब बार गानदी जी के बारे में आए कि 50 साल की उमर में उनको किसी से प्यार हो गए गानवी जी की अपनी लिखी हुई किताब अगर आप पढ़नें जिसका नाम है My Experiment of Truth मेरे सब्सक्ति के प्रयोग तो उन्होंने बोला है कि मेरी जित्वी के 35 साल में मैंने ब्रह्मुचरे धारण कर लिया मेरी पत्मीने मेरे साथ ब्रह्मुचरे धारण कर लिया और उसके बाद हम दोनों भाई वहन की करे से रहे 35 साल में कानवी जी की दक्कियों हुई डर्बल उसके 50 साल के आसपर 35 साल से जो आदमी ब्रह्मुचरे धारण कर लियai वो पचास साल की उपर में जाके ऐसा फिसन जाए ये तो कहीं दिखाई रिजेता जिस ब्लैक्पी ने ये कहा उनका ये कहना है कि मेरी किताब प्रिके जिसमें उन्हें ये लिजुमा तो उनको किताब बेच नहीं है और उनको किताब बेच नहीं के लिए इस तरह की वूल दें, वूल बातें मैं उसमें ठाथते रहे क्या ब्लैक पी जू है दूत की जाए पी तेख से अच्छी होती है और यह जब रो कसंधी है ईबात सही है अगर आपको चाहे भी पीई है जहूर पीजें estatus बना गूल पीजें आ पिम दूत होना पीजें है यह लिशूरा वाल यह तो पत्ते वाली है वो पत्तेघ वाली कैरोटें है और बीटा करतुन हिदय के लिए बहुत अच्छी आउशदी के रूप में काम करता है क्योंकि यही विटर्मिन एक बनाता है और हिदय के बहुत ज्यादा उपनाता है और यह जो पत्ते वाली चाय है इसमें तीन केमिकल हैं जो एंटी ऑक्सिदेंट की तरह से काम करते हैं और लेकिन उसमें शक्कर में होनी चाहिए यह बात ध्यान दीजिए चाय में शक्कर मिलते ही तक्लिक होती है चाय में शक्कर नहीं होनी चाय में शक्कर बिलकुल नहीं शक्कर माने शुगर शुगर के जो केमिकल है और चाय के केमिकल है दूसरे के दुश्मन है इसलिए चाय प पहले ही उप्योंगी है ज्ढ़ा माज़त्रöll पाली किने से कोई लुकसान दूने है हां अगर आपको फित्त की तकलीफ नहीं है यह ऊपर भ्यान से सुने अगर फित्त प्रकंधी आपकी है तो जबूर स्सेज़ादा पाली आपको तकलीफ कर देगा हाइडरोसिन हो सकता है फ प्रिंडेसइस की बितक्लीफSकती। इसलिए घ्यान रखिए। फिरत वाले लिविट्वीज पानी लिए, कम भी ना पिये, ज्यादा भी ने जवती होगी। बहात और काफ़़ॉत को पानी पानी प्यास कुई। काफ़़ॉत में जितना पानी पिया। जिनको मोटापा जादा है वो पानी जादा ही उनके लिए बहुत उच्छा है जूज मड़ा गुट्टा क्रम उलखने पर कौर कौन से विफ्टो रहा होता है इसका मेरा पूरा एक तीन घंडे का व्यक्तान लेता है विरोधी और विबिद चीजें खाने का हमारे आयवेद में बहुत मनाई हुए दो विरुत दुबस्तों कोई में कबिशा और विद्द रूीक जरू करम के नहीं खाना सुराइसिस आ सकती हैं, सुराइसिस अक्सर आती है, उन्य पेशेंट को जो विपरीद खाते हैं, विरूक्ता आते हैं, और विपरीद समय में कहते हैं, तो जब जिसका समय हैं, उसी समय आगाूँ पर आप बिच्यों की आख का चश्मा यद्यी गाजर है ना गाजर गाजर उसको कर्दु कस据分享 घ्षिए तो उसके लक्षे से बनेगे और से उसको कर्दु कस्म항 घ्षिए उसके भी लक्षे बनेगे दोनों बराबर मातरा में मिलाकर टेक भरबार के खिलाइए बच्चों को सुझत अ हिपनी खिलत हैं हुट जिय तो चेच बच्चों के चष्में बहुत हाराम से उतर जाए लिब साइस ही और कुछ बच्चे ऐसंगी तो इस दो साल कख घा ते लेकिन उतरना आकशा सहोत है , हो आप ने काक पानी फिर मेती का पानी तिर मेती काई हैँ और दोंचे। कि अधे कंने कि सबसे पार में हुआ ऊसे निएग टामी इस निए वाइन संवे नंक हो जी उखवांग करती है। या पानी लेके मेधी का पानी लेके बीच में नाश्टा कर सकते हैं, बाद में चूने का पानी ले सकते हैं, तो बीच में हाले रेंदे के गयर्प में आप नाश्टा कर सकते हैं, तीनों के बीचे हैं, तीन साल की बच्ची की हाई नहीं बढ़ दे हैं, उसे चूना कितना और मैंने बोला एक ग्राम से जादा कभी मत दीजिए और सुदर सुदर दीजिए दही में मिलाके दीजिए लस्ती में मिलाके दीजिए गन्मे के रस्त में मिलाके दीजिए नहीं तो साधा पानी के लाके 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 पर उसके बाद बाल को भोई उसे शेंपू मत लगा लिए उसके तो डेंडर दो राती उपार में निकल जाए तो जो स्वांट जाएंगे वो अपने आप गुट्का छोड़ेंगे और अदरक आएंगे तो भी गुट्का छोड़ जाएंगे तो जिनको गुट्का खाने की आदत हैं उनके लिए आप करिए छोटे-छोटे अदरक के टुकड़े काटिए दूप में सुखा लेजिए और उनको दीजिए जब भी गुट्का खाने का दिल करें वो गुट्के का एक मूह में ये जो अदरक का टुकड़ा रखें और उसको चूशते रहे दिन बर पर खतम नहीं होगा रात पर भी खतम नहीं होगा दो थी दिन लगातार करें तो चौटे दिन से यादी नहीं आई वे दुट्का खाने के पल्स पोलियों गया कि बहुत जरूरत नहीं है हमें बहुत ओवर्डोज कर दिया हमारे बच्चों को पहले चाला था कि पुरात देंगे अब पता चलता है जब्दस पुरात होगे और कई बच्चे बिचारें मत रहे हैं किस पोल्स पोलियों की पुरात है इसलिए मेरी विंत्ती है कि ज्यादा इसको ओवर्डोज मत वह दो और वैसे भगवान में प्रकरती में हरे को डिफेंसिव स इसकम दिया है शने और वो डिफेंसिव सिस्कम पर बरोसा करें मैंने कभी पुरात में घही मेरी देहन में थी किसी को प्रकरती में है ऐसे हजारों लोग है नामत परोगो लेखिंग दूनिया के दूसरे देशों में यह सब वेक्सिनेशन बंदो चुका भारत में चालो है अमेरिका में बंद है, यूरोप के देशों में बंद है, भारत में चालो है, क्योंकि उनको भारत के बच्चों से कोई ऐसा लगाव नहीं है जो अपने रक्षा से, तो ये मास वेक्सिनेशन तो बहुत ली खराब है, इसमें आप मच जाएं, जरू रखते हैं, हैपिटाइट सुबह का समय रात का है, सुबह का समय जूस का है, बुपहर का समय मचे का है, रात का समय दूद का है, दूद सुबह मच पीजिए, मचा रात को मच पीजिए, जूस शाम को मच पीजिए, बच्चों के ये भी है, बढ़ो के हैं, दूद, अगर आप दूद पीना चाहते हैं गिरुदर्द है तो इसकी मात्रा ते होती है काम क्या करते हैं मालिज़ाइब महनत का काम करते हैं हाथ पे रहलाते बुलाते बहुत महनत करते हैं तो एक दिन में इस सारे 300 मिली विटर तक जड़ की सकते हैं और अगर कुछ भी नहीं करते हैं सुवेशाम आराम की जिंदिगी है तो कभी भी 200 सबा 200 मिली विटर से जादा दूर बत नहीं मत करते हैं चोटे बच्छों को उमर कितमी हैं मारी ये साल अंदर की उमर है साल के अंदर की उमर हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा उनको 100 से 300 मिली लेतर और एक साल से तीन साल के बीच में उमर है तो दो सो मिले लेकर बच्छों को आट तस साल के बच्छों को ढई सो से तीन सो के बीच में चलेगा लेकिन एक उमर बढ़ने के बाद से ज़रूरत उतनी नहीं है पंदे सोले साल के बाद उतनी ज़रूरत नहीं है तो उसकी मात्रा चाहें तो कम कर सकते। बच्चे लोग बिर्च नहीं खाते हो तो क्या है। मिर्च नहीं खाते तो उसमें अच्छी ही बात है। मिर्च अगर नहीं खानी है तो अच्छा ही एलान दिर्च तो कभी मत खाई। खानी है तो काली दिर्ची खा सकते। क्योंकि उसमें उन्होंने तिनी लॉजिकल बाते कहीं हैं जिनको पढ़कर ऐसा समझ में आता है कि यह उसको यह भी मिवारी नहीं है वो खाम खां खाम का उहगा कड़ा किया गया है पंडोल पेच उतरी और यह उसका कड़िने के बाद में पेमारी नहीं है वीदे अश्ममे आपने में तो हाई कोट में चारऻएची चांपन देशी कंपनिया दो पराब उसमें से कुछ कंपनियों के खिलाब प्रोट में आदेश दिया और उनको भारस से जाना पड़ा जो शेयर बजार में पैसा पमाती थी और बिना टेक्स के उसको लेके जाती थी कुछ केस अभी भी पेंड़ी है कुछ का फसला रहा है कुछ अभी भी पेंड़ी मुझे एक जानकारी को छूड़ गई आपको बताने के लिए वो चरग सहिता की नहीं है सुशुरूप की भी नहीं है बादबट की भी नहीं है वो जीवन विवार में से समझने आई भी बात है वह यह है कि आपढ़न जो खाना बना ते इसके यह तेल इस्तेमाल करते हैंगि तो यह दिबबबन तेले इस्तेमाल बसके क्योंकि हमने जब बिबबबन तेलों को परीछालां में परिक् alm कर वाया तो पता चलना कि वह इतनी खराब हैं उसमें इतने चैनिकल हैं जिनकी आपको पल्प नहीं नहीं जी और यह दिपाबन तेल ज्यादा बड़ा तारण हैं फिर्देगाद के लिए आपके सामने कैलाश्टोनी जी हैं इनको कॉलस्वाल बहुत बढ़ गया था और जो खराब कॉलस्वाल है ना दिया इनोंने एक ही परिवर्तन किया आपने जिन्देगी बिपाबन तेल खाना इनोंने बंकर गया शुद्ध तेल खाना शुरू किया अब उसके बाद इनोंने लिटिल प्रोफाल चेक कर आया तो इनका जो खराब कॉलस्वाल था वो कम हो गया और जो अच्छा पॉलस्वाल थ जादा अच्छा तेल को भाने को है मुफली का है तिल का है और हमारे घरों में कई बार इसनाल होता है स्कारसों का... यह तीन को छोड कर 14 तेल गझत है दोनों की तेल के करिया है जिस पर पच्चनी की क्रिया शुर्ण की होता है यह सानीज थेन ज्रही разм gevान हमारे की नुप ठीर है वह ते श्याइप जाया inside तो इसलिए सोयावीन अच्छा तेल है सुवर के लिए सुवर होते ना इनको भरकूर सोयावीन तेल खिलाने चाहिए और सुरल मुखी का तेल भैस को दिरूर खिलाने चाहिए उसके काम का है का मनुखी के काम के लिए और तेल होए याझ यह तो असलिए और ų है न सबसे आसाने से हमें तो चल्चा है और वह दाल था है मसूर की दाल रखते हैं, अरेव की दाल रखते हैं, चली की दाल रखते हैं, सोयजीन दाल को भी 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 नहीं रखते हैं, क्योंकि वो अच्छी नहीं है, शास्त्र के हिसाब से भी नहीं है, इंडियान के हिसाब से हैं, सोव Mean Stars eat & All Team वो खा सकते। उरोप में बहुल्य खा सकते, हमारे लिए में नहीं पहा सकते । पहिल सोव Same 2019 सबस्ट मधे का मध खा सकते है, जरूर का यह । कि बिपने दी बर्शे पानी की कि किपनी देन पहले पानी की सब्गेशन थे शॉबुर किया का है कि चाहें अधिली में कि आग र tee प्ट रोड़िगा निटे शॉयबू के साथ चलंग ऑमने के खाइए प्रप्रवाइब की बिंग में जरुरत है। चना और ग्यामू बेस्ट कॉंबिनेशन है। किशी दो कि बत ख़या। उस तोयवीश को पचाने के लिए जो शरीम में लगता है ना इंजाएंग। वो है नहीं हमानेशी है। वो सिर्फ सुर के शरीम है। मनुष्रु में है ही नहीं। तो खाने सुब्लू फाइबा नीफ बचेता हैं नहीं। वेकार वेस्ट की जानवाज है। चना ठाइए, भोडा भोडा चना ठाता है। और भूजीसी बड़ी ताकत भोडे भी रहाटीं जाती है। और हर ताकत को गोडे से ना पजाता है, होर्स प्रॉबार्स इन चीजें आपको दाइट में शामिल करिए, आपका वजन चार से पाँच महीं में एक किलो बढ़ जाएगा, नेमे खुट सकते हैं, और दावा बढ़ाना है, तो दो-तिन सार यही खाते करें, और परी प्रशन, आपके एक प्रशन पुछा था, इसी तरह का, मुझे लाना गया, अगर माली जब दिट्ची की तक्लीफ है, और बाद की तक्लीफ है, तो आप क्या करें, तो आप फिर यह मत लीजें, दाल चीजें ने भी मत लीजें, चूने का पामी भी मत लीजें, आपको तीसरी वाउशनी बताएगा, जिन को पित और बाद दोनों उनकी सबसे अच्छी धवा है त्रिफलाचून में आमला हरग केल सब करें ये कि तीर दवाएदे यह आपना किनेग समब एक है एक चमच 않 में अरुण को टू कि अच्छा परिणाम है रात को पिएगे कम परिणाम है लेकिन है अच्छा परिणाम लेना है कि सुगर बीजिए कम तो रात को आप जी आमला हरडे पर वहेडा मात्रा पिशंप संप मात्रा रखे एक एक अनुपाद आदा किलो आउने का चूंद आदा किलो हरडे का आदा किलो वहेडे का तीनों मात्रा बराब वां चो जो इन जाएगव तो यहीँ मिल जाएगा दं तरी है बीना नहीं, अच्छा देखने वाली हर चीज अच्छी नहीं होती है, आपको वालू में कई बार कुछ बहने बहुत बोरी दिखती हैं, लेकिन जब उनकी नवस देखते हैं, तो पता चला कि एनीलिया की शिकार है, हाँ, रत तल पता है, तो रत की कमी आने से जो पीला पन है, वो ह अच्छा नहीं है, जी, धन्यवार, अभी आगे भी कोई प्रश्णों को आप पर प्रजिक्टे कभी भी फूच सकते हैं, जी, इनका इस प्रश्ण है, कोई अलोग बहुत इमर्जेंसे है, तो भोजें के तुरंबार को बंता होगा गर्म पाने से, थोड़ा सा, इमर्जें से, अच्छा नहीं के हसाफ से मत मिजें, इमर्जेंसे मत मिजें, रोग इवान के हसाफ से तो एक बेर गटे के बाद, हल्का गर्म ही सबस्तर है, आशाया, आशाया, आत्र प्रश्णों दो तर मिलगे आओ और वहारा आप तो सबस्तों में, अंत में जी लख्मा निंजें क अंतिर कर रहा हूं, तो यो आजाट है सने के रहीं है. अजादी बचाओ अंजोला में धिनुस्वराय गज्यान की धंप्री की अभाल व्यक्त करती मांग्रेश्री गाधी गुच्छी जी जो की धिनुस्वराय गज्यान करनेता है कि आपने एक बात और धंप्री बढ़ार करके और आज का जो नया विशय था उसके प्रिमिजान सबोग उसका लाप दिया हम आभादी हैं हम उपस्कित समस्त रबुद जनों के विशेशूर से नगर में सत्री एक जो महीला संगठन है उनके जिनोंने बहुत अच्छी उपस्तती प्रदान कर इस कार्था किया और सभी ग्रमान इनाविकोंगें जिनोंने यहां पर उपस्तती प्रदान कर इसायोजन को सार्था किया हमा भाली है आगरने से मुझी लगी साहूर यहां से शेखा वर्मा जो पुझे शिकाई के अध्यक्स हैं कि आपने भी अपना बहुपूर्णी समय दे करके और हमारे करेक्रम की शफल का में सही हो मारिया हमा भाली है तुमस्त्र पत्रकार्वित्रों के जिन्होंने सुचना और प्रकाशन के मार्चन से जन्यद लगे आज के सायक्रम की शुचना दी और यह शफल आयो दिन ऐसे प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष स्तायोग से संपन्ध हुआ है है ऐसे सभी को हम अर्दिक हावार जापित करते हैं मंगल भावन प्रवन्यन के भी हम आभाजी है और यवस्ताओं में सहयोग जर्काओं के हम आभाजी है पुर्ण बहुत कहुंत धन्यवाद सचायक्रम इनी समात पोतार जैसे के सुचनाय भी गई है कि राजी दिदी का एक और प्याक्ष्यां राम कफाप और आधारिक ग्राम अर्जुनी में इसके बाद अभी तारम होगा अपसे लजबत आदे जनके बाद